दो तीन महीने से Social Media पे इस तरह की स्पेकुलेशंस आ रही हैं कि बड़ा क्रैश आने वाला है।
तो एक हमारे बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, रॉबर्ट कियोसाकी नाम है, रिच डैड पुअर डैड लिखे हैं। फिर दूसरे माइकल बुरी। माइकल बुरी वो व्यक्ति है जिनने 2008 का Global Reccession प्रेडिक्ट किया था। उन्होंने भी 2005 से बोलना शुरू कर दिया था कि मार्केट क्रैश होगा, 2008 में आया। वो भी पिछले 5-6 साल से बोल रहे हैं। What I feel is कि एक बार कोई व्यक्ति सही हो जाता है तो हमारे अंदर एक बायस बन जाता है कि ये बंदा हमेशा सही होगा। शिपिंग स्पेस की एक कंपनी लास्ट एक साल में इतनी भागी जितनी एनवीडिया नहीं भागी है।
और उसके बाद बाकी दो भी भाग गई, तीनों ही भाग गई फिलहाल।
बाकी दो वो तो साथ में वो लोग कमेंट्स में बताएँगे कौन सी है।
<laughs> सिस्टर कंसर्न तीनों ही भाग गई।
एग्जैक्टली, वो साथ में भाग रहे हैं।
हाँ।
कुछ कंपनी तो क्यों भाग रही है, उनके प्रमोटर को भी पूछोगे तो उनको भी नहीं पता, पता नहीं भाग रही है भाग रही है। अगर आप नोटिस कर रहे होगे लास्ट 3-4 महीने से कभी रेगुलेटर के फ्रंट से, सेबी की तरफ से बहुत आ रहा है।
सेबी कंफ्यूजन बहुत है,
नॉट जस्ट रेगुलेटर, इवन हमारे सेंट्रल बैंक की तरफ से। आज से 1.5 साल पहले, अ, निर्मला जी ने एक स्टेटमेंट दिया था in the media that, uh, finance के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लिमिट क्रॉस कर रहे हैं या कुछ हो रहा है, बहुत गड़बड़ी हो रही है और किसी को इस पे नज़र रखनी चाहिए। एंड आप देखो उसी के बाद रेगुलेटर मतलब इतने ज़्यादा तेजी से इन सारी चीज़ों पे लगे। So they sent a message, subtle message गया और यहाँ पर काम हुआ। 20,000 करोड़ का म्यूचुअल फंड उसी दिन डी आई आईज की तरफ से जा रहा है। डी आई आईज मतलब हम लोगों के पैसे उसमें लग रहे हैं। मतलब just imagine the amount of money which people are ready to do, uh, to invest into the market. तो कभी कभार Paper Profit से निकल के उसको Real Profit भी बना लिया करो, because I have seen a lot of people जो Paper Profit में तो बहुत ज़्यादा रहते हैं एक point of time, it's just a matter of a few months वो Paper Profit इवापोरेट हो जाता है। तो थोड़ा बहुत हल्का फुल्का लेना भी मेरे हिसाब से बुरा नहीं है। टैक्स भर दो यार, कोई टेंशन नहीं है, but, uh, this would be my suggestion. या दूसरी चीज़, सब एक बहुत महँगी बड़ी शादी में जब सब बिजी थे, सब आंकड़ा लगा रहे थे कि भैया 83 करोड़ किसी को दे दिया, वो तो बनियान पहन के आ गया, फिर वो ये सारी चीज़ें चल रही थी। उसी समय पे आप देखो तो अचानक से उन्होंने टैरिफ्स बढ़ा दिए टेलीकॉम के। समय था जब एच यू एल जैसा स्टॉक 7 साल नहीं चला था, रिलायंस जैसा स्टॉक 8 साल नहीं चला था, आई टी सी जैसा स्टॉक 5 साल नहीं चला था। तो क्या गारंटी है कि ये जो Stocks अभी इतने भागे ये नहीं रुकेंगे? हमारा इंडेक्स पूरी तरीके से मैनेज हो रहा है। सिंपल उदाहरण है, एक कोई बड़ी कंपनी मान लो रिलायंस का रिजल्ट खराब हो रहा है तो उस दिन 3 आईटी कंपनी को उठा देते हैं ताकि इंडेक्स बैलेंस रहे। फिर मान लो आईटी, आईटी बढ़िया चल रहा है, इन्फोसिस, इन्फोसिस बढ़िया चलने लग गया, लेकिन बैलेंस बना के रखना है वहाँ पे, तो मिड कैप स्मॉल कैप को गिरा देंगे। अगर आप 50,000 रुपये कमा चुके हैं ना ऑप्शन ट्रेडिंग से, 30,000 रुपये निकाल लो। क्यों? क्योंकि वो 50,000 मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अपनी गलती से नुकसान करोगे, ग्लिचेस के कारण भी तो नुकसान कर सकते हो।
एआई लगा हुआ है।
Hello and welcome to Paisa LIVE. हमारे साथ हैं the very famous very learned man Abhishek Kar.
Thank you so much for inviting me again.
दो तीन महीने से Social Media पे इस तरह की स्पेकुलेशंस आ रही हैं कि बड़ा क्रैश आने वाला है। उम्मीद है इसी साल आएगा, उम्मीद है अगले साल के फर्स्ट हाफ में आ जाएगा। बड़ा क्रैश, ये बड़ा क्रैश क्या होता है? What do you mean by बड़ा क्रैश?
यार देखिए, ये वाली जो आपने बात बोली है ना, तो एक हमारे बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, रॉबर्ट कियोसाकी नाम है, रिच डैड पुअर डैड लिखे हैं। वो पिछले छः साल से हर दूसरे महीने पे उनको क्रैश दिख रहा है।
वो तो हो गया उनका तो।
फिर दूसरे माइकल बुरी, माइकल बुरी वो व्यक्ति है जिनने 2008 का Global Reccession प्रेडिक्ट किया था। उन्होंने भी 2005 से बोलना शुरू कर दिया था कि मार्केट क्रैश होगा, 2008 में आया। वो भी पिछले पाँच छः साल से बोल रहे हैं। व्हाट आई फील इज कि एक बार कोई व्यक्ति सही हो जाता है तो हमारे अंदर एक बायस बन जाता है कि ये बंदा हमेशा सही होगा। So people tend to forget कि वो पाँच छः साल से क्या कर रहा है। टॉकिंग अबाउट इंडिया, देखिए इंडिया की जो पॉलिसीज़ बनती है वो कुछ भी कह लो थोड़ी कंजर्वेटिव बनती है, because I would commend RBI also on that front. जहाँ यूएस पूरी तरीके से क्रेडिट बेस्ड इकोनॉमी बन जाती है, अरे वो क्या बोलते हैं, YOLO, you only live once, सारा क्रेडिट कार्ड पे चल रहा है, लोन पे चल रहा है। आज भी इंडियन ऑल्दो जैसे हम इक्विटी में कर रही है, नो डाउट म्यूचुअल फंड में कर रही है, बट कहीं ना कहीं ब्रॉडर मास में आरबीआई कंट्रोल करके रखती है, जहाँ पर लगता है वो पकड़ जमा के रखती है। अभी जो लास्ट हमारी आरबीआई के गवर्नर ने जब कहा था तो उनने एक बहुत बढ़िया चीज़ कही थी कि बॉस ग्लोबल मार्केट में जो भी चले, अगर हमको लग रहा है कि हमको यहाँ पर सख्त होना पड़ेगा तो हम सख्त होंगे, which is a clear statement to the media कि boss if something is going wrong in India, हम अपना स्टैंड हम, हम रोकेंगे। So that is a good sign, I really comment, वो अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो टॉकिंग अबाउट Global Reccession, देखिए रिसेशन तो हल्का फुल्का चल रहा है, हमको हमेशा स्टॉक मार्केट के बेसिस पे ये डिसाइड नहीं करना चाहिए क्या है। अगर लोअर 50% वर्कफोर्स की बात करें तो 80% of it is earning below 20,000 in India,
हम्म, और बहुत सारी तो फिलहाल अनएम्प्लॉयड भी हुई है।
अनएम्प्लॉयड भी हैं। तो आप इस चीज़ को समझिए, we are just comparing with the top 1% की यार ये देखो कितना कमा रहे हैं, फॉरगेट अबाउट दैट, वो तो रिग्ड है पूरा मार्केट, हर चीज़ रिग्ड है, 1% इज कंट्रोलिंग 95% जो बोलते हैं हर जगह पे।
हम्म,
तो पहली बात है मेजर क्रैश एज सच नहीं आएगा। वैल्यूएशंस ऑब्वियसली इसको रिवर्जन कहते हैं, मीन रिवर्जन कहते हैं, ये एक लेवल पे आएगा। जैसे बोलते हैं ना कि एक साइड रहता है, ये ऊपर जाएगा फिर ये एक जगह पर आएगा। तो valuation wise I will definitely say बहुत major crash honestly I don't see, because हमारे मार्केट को अभी भी काफ़ी कैचिंग अप करनी है। This is a good sign, the catching up करनी है। बट हाँ, कुछ जगह पर वैल्यूएशन बढ़ा है। For example if you ask me, PSU जैसे मैंने थोड़ा सा कहा, वैसे डिफेंस स्पेस, शिपिंग स्पेस,
ये तो सारी वो सारी स्पेस है ना जो ऑलरेडी गवर्नमेंट के पास है।
अब अब आप देखो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन, शिपिंग स्पेस की एक कंपनी लास्ट एक साल में इतनी भागी जितनी एनवीडिया नहीं भागी है।
और उसके बाद बाकी दो भी भाग गई, तीनों ही भाग गई फिलहाल।
बाकी दो वो तो साथ में वो लोग कमेंट्स में बताएँगे कौन सी है।
<laughs> सिस्टर कंसर्न तीनों ही भाग गई।
एग्जैक्टली, वो साथ में भाग रहे हैं।
हाँ,
कुछ कंपनी तो क्यों भाग रही है उनके प्रमोटर को भी पूछोगे तो उनको भी नहीं पता, पता नहीं भाग रही है भाग रही है।
ऑर्डर बुक भी इतनी बड़ी नहीं है।
ऑर्डर बुक भी बढ़ी है और उल्टा आप लास्ट थ्री सिक्स मंथ्स में एक पैटर्न देखिए, some promoters are very smart, slowly slowly they are selling छोटा ही zero point five, one percent, two percent stake बेच रहे हैं।
हम्म। stake. हम्म।
क्यों बेच रहे हैं भाई, जब उनको अगर लग रहा है कि भाई आगे भी बहुत और चलना है, क्योंकि उनको पता है भाई अभी जब सब सही चल रहा है, मामला है, तो थोड़ा निकाल लो, बिकॉज उनको सौ रुपये के जगह पे पाँच सौ रुपये मिल रहे हैं, तो क्यों नहीं निकालेंगे, as simple as that.
मामला टाइट है। हाँ।
So point है कि वैल्यूएशन करेक्ट बिल्कुल होंगे, कब होंगे we can not say, because Warren Buffett sir की एक कहावत है that markets can remain irrational till the time you can remain solvent. तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ जाके शॉर्ट कर लो, आज से शॉर्ट सेलिंग करो, no, you never know, this might extend to the next six months, eight month, twelve months, you never know. But मेरा ये मानना है कि इट विल जस्ट, वो जब भी ये कारवां शुरू होगा, it's just a matter of two to three months, और इनमें से काफ़ी सारे स्टॉक सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट अपने टॉप से गिर जाएँगे और लोगों को मौका नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि लोगों की आदत कैसे होती है देखिए साइकोलॉजिकली, यार हमेशा गिर के तो उठ ही जाता है, दस परसेंट गिरा है अब तो उठेगा, बीस परसेंट गिरा उठेगा, और वो गिर गिर के गिर गिर के ये सेम चीज़ हुई थी। दो हज़ार आठ का क्राइसिस हुआ था, डीएलएफ बारह सौ पे था, आज चौदह साल हो गए, आज तक उस लेवल पे नहीं गया है। भेल प्री स्प्लिट कुछ चौदह सौ पंद्रह सौ पहुंच गया था, आज वो देखिए आज भी वो उस लेवल पे नहीं गया है, पाँच सौ तक नहीं गया है।
पाँच सौ तक भी नहीं जा पा रहा बेचारा।
दो हज़ार आठ, दो हज़ार नौ में बात होती थी कि telecom is the next big thing, B S N L, M T N L, Idea, Bharti सब भाग रहे थे। द ओनली स्टॉक जो रिकवर किया है भारती एयरटेल। आइडिया आज भी काइंड ऑफ पेनी स्टॉक ही बन गया है एक तरीके से, आप देख सकते हैं सिंगल डिजिट पे चल रहा है।
हम्म, हम्म। इंट्राडे का मोस्ट फेवरेट।
इंट्राडे का मोस्ट फेवरेट हो गया, जुआरियों का सबसे फेवरेट है।
<laughs> हम्म।
तो आपको एक चीज़ समझनी है कि क्या हो रहा है, उस समय के जो डार्लिंग सेक्टर्स होते थे they get beaten up like anything. Likewise आप देखो ट्वेंटी ट्वेंटी में it was only pharma everywhere, vaccine जो बना रहा है वही लो, वैक्सीन जो बना रहा है वो, और भागे भी वो। उसके बाद अचानक से एक स्टैंड स्टिल आ गया।
अब बहुत टाइम से तो फार्मा सेक्टर के अंदर कुछ हो भी नहीं रहा, ना Stocks कहीं नजर आ रहे, मतलब सब एकदम साइलेंट।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। लेकिन अगर if you want for the viewers कि मुझे क्या लगता है, आई कैन बी रॉन्ग कि कौन सा सेफ हो सकता है इस टाइम में, तो आई कैन डेफिनेटली टेल। मेरे को लगता है अगर इस समय पे जो सेफ रहेगा area, that would be select blue chips. I tell you why. If you relatively see, blue chips ने इतना perform over the last three years नहीं किया है। अगर आप देखो H D F C bank, I am not giving any recommendation, no buy sell, just for explanatory purpose, कहाँ परफॉर्म किया है बॉस, पूरा मार्केट कहाँ से कहाँ गया है, H D F C bank hasn't performed. Likewise आप आई टी अब करना शुरू हुआ है लास्ट दो तीन हफ्तों से, चार पांच हफ्तों से, otherwise IT was also stand still. तो मुझे जो एक दिख रहा है, this is also one reason because F I लास्ट एक साल से पार्टिसिपेट नहीं किए। नंबर्स में आप देख सकते हो, उतने बड़े नंबर्स हमको नहीं दिखे, अब धीरे धीरे आना शुरू हुए हैं। तो एफ I Is जब आएंगे तो F I Is don't want to risk random money, वो प्रॉफिट बुक करके कहाँ कहीं ना कहीं तो डालना चाहेंगे। देखिए एफ I S की भी मजबूरी, उनको इंडिया आना ही पड़ेगा। क्यों? सिंपल सा है। अब एक एग्जाम्पल मान के चलो, यूएस में एक बंदा बैठा हुआ है, ठीक है, यूएस का बंदा बोले भैया मेरे पास पचास करोड़ है, वो अपने फंड मैनेजर के पास जाता है, लगाओ, उसके पास फुल फ्रीडम है, हेज फंड है, किसी भी इकोनॉमी पे लगाओ। अब वो पचास करोड़ वाला अगर इंडिया पे नहीं लगाता है और उसी टाइम पे इंडिया बीस परसेंट का सी ए जी आर अगर दे देता है और बाकी कंट्री दस परसेंट देता है ना, यही क्लाइंट बोलेगा तूने क्यों नहीं लगाया, उससे बेटर है मैं खुद दूसरे रूट से लगा देता। तो डर के मारे कुछ ना कुछ एक्सपोजर यहाँ पर आना ही पड़ेगा। So F I have to come once everything.
ये एफ I S कहाँ से आ रहे हैं? ईस्ट वेस्ट मेजरली आपकी नज़र में?
So west से ही आ रहे हैं, मोटा मोटा द वेस्ट से आ रहे हैं। ईस्टर्न आर देयर, अभी फिलहाल के लिए तो जितना है वो ईस्टर्न से ज़्यादा चल रहा है, but western is definitely on the sidelines. I don't know what they are waiting for.
मतलब इंडियन मार्केट्स अब एक्सपोज हो रही हैं और लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं।
हो रहे हैं, हो रहे हैं, बिकॉज उसके लिए एक सिंपल है, इमर्जिंग इकोनॉमीज में अगर देखा जाए तो we have a definite potential. जैसे मैं हमेशा कहता हूँ डेमोग्राफिक डिविडेंड हमारा सबसे ज़्यादा है, जो यंग पॉपुलेशन है। देखिए मैं हमेशा कहता हूँ मर्सिडीज़ कौन चलाएगा यार, साठ सत्तर साल वाले को इतना शौक नहीं है, वो चलाना तीस पैंतीस चालीस साल को ही वाले को है। लाइक वाइज कंजम्पशन, हम बिस्किट्स की बात कर रहे हैं, हम किसी भी चीज़ की बात करें, कौन ज़्यादा खाता है? चालीस तक तो डॉक्टर इतनी बीमारियां बता देगा कि वो खाना अपने आप बंद होना है, तो वो चलाना है वो बीस से तीस चालीस साल तक ही है। सेरेलैक कौन खाएगा? बच्चे खाएंगे। तो ये जो कंजम्पशन आने वाला है, इनोवेशन जो आने वाला है, ये सारी चीज़ें आने वाली है young population. And if you compare one child policy के बाद चाइना ऑलरेडी सफ़र कर रहा है, इसी चक्कर में वो लेके आए हैं, क्योंकि अब उधर ओल्ड पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा हो गई है। तो घूम फिर के कहाँ आना है? इंडिया आना है इन्वेस्टमेंट। इंडिया में पोटेंशियल बहुत ज़्यादा दिख रही है, not just in terms of, uh, हमारे ये वाली चीज़ें, in terms of resources, in terms of development, education, everything.
education,
देखिए टेस्ला ऐसे करके वापस गया है, लेकिन वो वापस आएगा। इन माय व्यू वो दूसरा रास्ता क्या निकालेगा, this is my hunch, I am just telling in advance, probably US elections का वेट होगा।
दूसरा रास्ता निकालेगा। हम्म,
There is a high possibility, again I might be wrong, possibility है कि इस बार देखिए जिस तरह का इमेज बन गई है बाइडन साहब की, हम सबको पता है वो इतनी अच्छी नहीं बनी है, ठीक है।
possibility. हम्म,
मतलब वहाँ के लोग भी काइंड ऑफ परेशान ही लगते हैं कि भैया ये क्या है, मतलब क्यों है।
या
तो उम्मीदें कुछ अलग दिखाई थी, ये सपने कुछ और दिखा के वो जो होता है ना चांद तारे की बात करके ढाबे पे बिठा दिया, वही वाला है।
उम्मीदें कुछ अलग ही थी।
तो मुझे जो ये लग रहा है कि ट्रंप साहब के पास ट्रंप कार्ड हो सकता है, there is a possibility.
And he is friends with our
तो अभी क्या हो रहा है कि if Tesla had to come, Tesla had to work in our terms. Trump we know वो चाइना के साथ पांच साल भिड़ते रहे, मेटल कंपनी चल नहीं रही थी उस चक्कर में, हर आपको याद होगा हर दूसरे दिन कुछ ना कुछ उनका भसड़ चल रहा है।
राइट। हम्म,
वो ट्रंप हाई हेलो रखेंगे, but he is not, he is not going to bootlick, वो ऐसा पॉलिशिंग नहीं करेंगे। He will take his front. उनको अगर कुछ बेकार लगा तो बोले ना बॉस हमको इधर, तो
करना है करो, नहीं करना माई वे और हाईवे।
एग्जैक्टली। तो अभी टेस्ला आ रहा था जोकर लेके, अब वो लेके आ सकते हैं इक्का।
या
तो they might have an upper edge. तो आना सबको धीरे धीरे करके है, sooner or later, and our economy is also going to welcome all these things. Employment opportunities होंगी, नई न्यू ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज होंगी, मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा, सारी चीज़ें होंगी, वो सारी चीज़ें होंगी।
मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना है। हम्म।
तो घूम फिर के देखिए, जो हम वो बात करें, एफ आई आईज को भी आना है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को आना है, सारी चीज़ों को हमारे इधर आना है। It's just a matter of time. And धीरे धीरे ये सारी चीज़ें आएंगी तो चीज़ें ग्रो करेंगी। तो again talking about that guy जो पचास करोड़ वाला है, वो इधर जब डालेगा तो वो कहाँ डालेगा? उसका फंड मैनेजर ये नहीं बोलेगा कि मैं उस माइक्रोचिप में इन्वेस्ट करूंगा। These funds never invest into microchips. These funds never invest into this penny stock. क्यों? क्योंकि भाई उनका इन्वेस्टमेंट आना है पाँच सौ हज़ार करोड़ मिनिमम। पहले एक चेक उनका जाएगा सौ हज़ार करोड़ का, हज़ार करोड़ वो पेनी स्टॉक है, वो बीस करोड़ का, दस करोड़ का, वो तो मतलब वो सर्किट लगाना शुरू होगा, साल भर तक का सर्किट है, और वो छोड़ो, वो तो तब तक सेबी आ जाएगी, सब आ जाएगा, वो वहीं पर ठन ठन गोपाला हो जाएगा। तो उनके पास ऑप्शन ही क्या है? They will have to go with this larger companies, market cap size companies. और एक चीज़ अगर आप देखें, मुझे ऐसा लगता है कि प्राइवेट बैंकिंग स्पेस की अगर बात करें, no doubt if we talk about some names just for explanatory educational purpose, Kotak has performed well, ICICI has performed really well.
hmm, hmm, hmm,
We talk about a lot of these sectors, but comparatively करोगे तो अगेन दिखेगा कि पीएसयू स्पेस में ओवरऑल पूरे ढांचे ने अच्छा परफॉर्म कर लिया है, यहाँ पर नहीं किया है। हमेशा याद रखिए, स्पेसेस में जब लीडर एक्चुअल में परफॉर्म करने लगता है ना, जो आपने अभी वो शिपिंग वाले के लिए बोला, फिर साथ में सब ऊपर निकल लेते हैं। पहले आपने एक देखा होगा कि लास्ट छः आठ महीने में ऑयल बेस्ड कंपनीज, ओ एम सीज, ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करी हैं। But what people don't understand is there is a logic behind that. जब फरवरी में रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ था तो क्या हो गया था कि हमको डिस्काउंट में बहुत ज़्यादा ऑयल मिल गया था, and obviously that is suppose to get reflected in the margins. और वही चीज़ को फैक्टर इन करके कहीं ना कहीं ऑयल मार्केटिंग कंपनीज एंड ये सारी कंपनीज काफ़ी अच्छा ऊपर गई हैं, ब्रेकआउट दी हैं, काफ़ी अच्छे लेवल पे चले गई हैं। लेकिन जैसे ही उनका वो मुनाफा हुआ, एक लॉलीपॉप लोग देख रहे हैं कि भाई आरबीआई ने डिविडेंड दे दिया इतना सारा तो बहुत ज़्यादा होगा, इट इज़ मिनिस्क्यूल, बहुत छोटा सा परसेंटेज है। अगर आप ओवरऑल होलिस्टिक व्यू पे देखेंगे तो कैपेक्स साइकिल, जिन लोगों को नहीं पता मैं बताऊं, बहुत बड़ा बड़ा इन्वेस्टमेंट कर दिया है एसेट्स खरीद खरीद के एक्सपांड करने के लिए। जिस स्पीड पे वो कैपेक्स किया गया है, हिस्टोरिकली देखा गया है कि जब भी पीएसयूज इतना ज़्यादा खर्चा करते हैं, एक दो साल में उसके बाद वहाँ पर वो स्थिरता आ जाती है, उसके बाद जो ग्रोथ जिस स्पीड पे हो रही है उस स्पीड पे होती नहीं है। एंड प्रॉब्लम तब आ जाती है, देखिए इसको ना इस तरह से समझिए, जब साइकिल बहुत बढ़िया चलता है, जब सब कुछ अच्छा लग रहा है, खुशहाली लग रही है ना, तो उस समय पे हर जगह से पैसा आ रहा है, डेट आसानी से मिल रहा है, सब कुछ आ रहा है।
हम्म।
एक रिसेशन का साइकिल आता है ना, सडनली ये जो सबसे ज़्यादा कैपेक्स चला रहे हैं, जो सबसे ज़्यादा डेट लेके चल रहे हैं, जो कर्जा लेके चल रहे हैं, इसको ऐसा समझिए कि इकोनॉमी जब खुशहाल है तो सबको नौकरी मिलेगी, सबको अच्छा अच्छा मिलेगा, सबको लोन मिलेगा। अब इकोनॉमी जब डाउन रेल पे जाएगी तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम भी उन्हीं को होगी, लोन वाले के। अगर आप नोटिस कर रहे होगे, लास्ट तीन चार महीने से कभी रेगुलेटर के फ्रंट से, सेबी की तरफ से बहुत आ रहा है।
सेबी कंफ्यूजन बहुत है।
नॉट जस्ट रेगुलेटर, इवन हमारे सेंट्रल बैंक की तरफ से, आरबीआई
आरबीआई अभी अम, हाल फिलहाल में एक इस तरह की स्टेटमेंट रिलीज हुई थी कि जो डोमेस्टिक मनी है इन्वेस्टमेंट में जो पहले जा रहा था अब वो उधर ना जाके म्यूचुअल फंड्स में जा रहा है। सो आई थिंक कंफ्यूजन भी बहुत है, मतलब I don't understand if
and and deep within ना ये इंटरकनेक्टेड होते हैं। एक सिंपल सा हिंट देता हूँ, आज से डेढ़ साल पहले निर्मला जी ने एक स्टेटमेंट दिया था in the media that finance के जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लिमिट क्रॉस कर रहे हैं या कुछ हो रहा है, बहुत गड़बड़ी हो रही है और किसी को इस पर नज़र रखनी चाहिए।
hmm
एंड आप देखो उसी के बाद रेगुलेटर मतलब इतने ज़्यादा तेज़ी से इन सारी चीज़ों पे लगे। So they sent a message, subtle message गया और यहाँ पर काम हुआ। तो लाइक वाइज अगर आप कनेक्ट करने की कोशिश करें over the last three to six months, काफ़ी सारी चीज़ें आ रही हैं और एक दो चीज़ें काफ़ी थीम बेस हो रही है। तीन चीज़ें जो क्लियरली पता चल रही हैं। पहली चीज़ पता लग रही है कि स्पेकुलेशन बहुत हो रहा है और ये हमको बार बार सुनने आया कि भाई बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशन हो रहा है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे बहुत हो रहा है, दैट इज़ नंबर वन। दूसरी चीज़ जो कही जा रही है कि कहीं ना कहीं इक्विटी बबल शायद बन रहा है, डायरेक्ट कोई नहीं कह रहा, बट कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि कुछ है, फोर्सेस चल रहे हैं, कुछ बहुत सारी चीज़ें हो रही है, गतिविधियां हो रही हैं।
but isn't it good for the Indian economy? मतलब अगर अब यंगस्टर्स, यूथ है जो पहले जागरूक नहीं थी, पैंडेमिक के बाद जो जागी है, वो मार्केट्स के अंदर इन्वेस्ट कर रही है और टैक्स भी तो दे रही है, नॉट दैट कि वो पूरा का पूरा पैसा घर लेके जा रही है।
अच्छा, न, correct correct correct.
कैपिटल गेन्स है, एग्जिस्ट करता है और अच्छा खासा है। So government and the nation for its development they are also taking a part of it, right?
So let me give a benefit of doubt, although yes आपका पॉइंट बिल्कुल वैलिड है, बट बेनिफिट ऑफ डाउट ऐसा हो सकता है कि let's take an example, hypothetically हम एज्यूम करते हैं ये जिस माइक पे हम बात कर रहे हैं इसका कॉस्ट है थर्टी थाउजेंड रुपीज़। अगर हम दुकान पे जाते हैं, हमको अर्जेंट में चाहिए, हम थर्टी थाउजेंड की जगह अगर फोर्टी थाउजेंड भी दे देते हैं इट इज़ वर्थ, क्योंकि हमको अर्जेंट पे चाहिए। फिफ्टी थाउजेंड भी दे देते हैं, वर्थ है। लेकिन now for the same thirty thousand अगर हम थ्री लाख देने लग जाएं, इट बिकम्स अनरियलिस्टिक। तो I guess what's happening is because the regulators they are on that side, they can see all the activities, वो सारी एक्टिविटीज़ देख पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो शायद सस्पेक्ट कर रहे हैं। जैसे बीच में आपने एक स्टेटमेंट सुना था, अ, किसी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि इक्विटी मार्केट से अभी संभल के रही है बिकॉज harshad mehta और केतन पारेख जैसा एरा वापस आ चुका है और कोई तो शायद रिग कर रहे हैं मार्केट को। ये एक स्टेटमेंट आया था बीच में, renowned industrialist had given this particular statement, media house and industrialist के उनने स्टेटमेंट दिया था। तो व्हाट आई फील इज कि जो रेगुलेटर देख रहा है वो दो तीन चीज़ें देख रहा है। पहला, the ratio of people who are speculating versus investing, उसमें वास्ट डिफरेंस है। जैसे मैं आपको बता दूं, India is the only place जहां पर हर इक्विटी इन्वेस्टर के अगेंस्ट 300 एफ एन ओ ट्रेडर्स हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडर्स हैं।
हाँ, राइट।
बाकी जगह पर ratio is one is to fifty, one is to twenty, one is to thirty, we are one is to three hundred.
इसके पीछे क्या रीजन हो सकता है?
Obviously to some extent influencers are to be blamed for this thing because हर किसी ने ये बताया कि ईजी तरीका है पैसा कमाने का, but that's not it. Everything is interlinked. Influencers ने क्यों बोला? Because brokers actually told कि भाई डिस्काउंट ब्रोकरेज है, एंड डिस्काउंट ब्रोकरेज किस पे बनेगा? एज सिंपल एज दैट. जब फ्यूचर एंड ऑप्शन करेंगे, इक्विटी अगर आप लेके बैठ जाओगे, ब्रोकर का क्या बनना है?
Quick money, easy money,
Quick money, easy money, रोज ट्रेड करोगे तो आपके पैसे बनेंगे।
या
तो दैट इज अनदर थिंग। तीसरी चीज है, बिकॉज जो ये मार्केट लास्ट तीन चार साल से एक kind of one sided rally दिया है, आप देखो कि बहुत ओकेजनल डिप्स आए हैं, एक रशिया यूक्रेन का आए, एक हल्का फुल्का आता है, वो डिप को भी बाय कर लेते हैं। आप देखो, एक सिंपल से एग्जांपल देता हूँ, चार तारीख को जब हाल फिलहाल में अनाउंस हुआ, बीस हजार करोड़ का म्यूचुअल फंड उसी दिन डी आई आईज की तरफ से जा रहा है।
रिजल्ट अनाउंस हुआ, या
डी आई आईज मतलब हम लोगों के पैसे उसमें लग रहे हैं। मतलब just imagine the amount of money which people are ready to do, uh, to invest into the market. तो ये क्लियरली एक चीज़ दे रही है, दिखा रही है, ये दिस रिमाइंड्स ऑफ जो सेबी भी ये शायद चीज़ें देख रही है, बाकी लोग भी देख रहे हैं कि similar patterns used to emerge in 2005, 2006, 2007, used to emerge around, uh, the early 2000s also, 1999, 2000, Y two K bubble के पहले, बिकॉज उस टाइम पे भी पान वाले से लेके लोकल में जाने वाले, you go to Mumbai local, Mumbai local में हर बंदा बैठ के चार्ट देख रहा है।
हम्म
If you, if you Delhi metro, you just go सड़क, everybody, everybody.
Delhi metro में भी, सड़कों पे, हर जगह, everywhere, kids as young as twenty, college जाते हुए बच्चे ये कर रहे हैं।
Today I am surprised, आपने तो ज्यादा बोल दिया, 16 पे भाई के डीमैट अकाउंट पे चल रही है ये सारी चीजें।
हाँ,
16, 15, there are people who are actually asking me in the comment section, भैया मेरी एज 15 है, अब मैं ये वाली ट्रेडिंग कर रहा हूँ, मैं कौन सी करूँ ताकि 18 जब तक मेरी हो तो मैं अपना ही अकाउंट पे बड़ा वाला ट्रेडिंग करूँ।
इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं, Social Media पे हर जगह देख रहे हैं।
एब्सोल्युटली, तो एग्जैक्टली, तो कहीं ना कहीं ये वाली चीज़ है। इसलिए आप देखो रेगुलेटर बार बार हिंट दे चुका है। फॉर एग्जाम्पल टुडे अगर आप अपना ब्रोकर खोलते हो, पहला ही आपको डिस्क्लेमर जितने बार लॉग आउट करोगे वो दिखेगा कि 9 out of 10 traders are actually losing money, इतना सारा टैक्स में जाता है, ये जाता है, ठीक है, लोगों को कोई फर्क नहीं, ओके करके फटाक से निकल रहा है और फिर वापस उनको मारना है ऑप्शन ट्रेड, एक सौ रुपये का खरीदना है, पाँच सौ रुपये का, और उस पर ये उम्मीद करना है वो पाँच हज़ार चले जाएगा। As simple as that, without any analysis. तो रेगुलेटर ने वहाँ पर वार्न किया। Regulator again warned with respect to कि भाई मार्केट में कुछ चीज़ें हैं, I P Os के बारे में बात करी देवेंट। अच्छा, आप एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखो, हाल फिलहाल का ये डेवलपमेंट है वाइल वी आर टॉकिंग, हज़ार से ज़्यादा Stocks को कोलैटरल से हटा दिया गया है।
या
Now why? Try to understand, because काफ़ी सारे डेस्क हैं, काफ़ी सारे ट्रेडर्स हैं जो सिक्योरिटीज़ को कोलैटरल रख के ये लेते हैं। अभी मार्केट में एक अलग तरह का लेवरेज चलता है। A lot of brokers are giving something called MTF, margin trading facilities. मैं आपके जेब में सौ रुपए, आप चार सौ रुपए की चीज ले सकते हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
What is that?
hmm
That is kind of borrowed fund. Loan ले रहे हो आप साल का साढ़े नौ से दस परसेंट, इजी।
लालच, इजी।
अब इसमें प्रॉब्लम क्या हो जाती है, let's take an example, last year Feb में जैसे एक ग्रुप ऑफ कंपनीज के साथ हुआ, एक रिपोर्ट आई, अचानक से वो गिरने लग गए। वहाँ पर अगर किसी ने नॉर्मल शेयर लिया, वो गिरा, तो उसके लिए वो नोशनल सिक्सटी परसेंट का ड्रॉ डाउन दिख रहा होगा। लेकिन जिसने फोरेक्स लिया है, नो जस्ट इमेजिन, उसके पास सौ रुपये था, उसने, अब सौ रुपये तो मैं एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ, दस लाख रुपए था, उसने चालीस लाख के शेयर्स लेके रखे।
Hmm.
पहले तो बड़ा मजा आ रहा था, दो हफ्ते में broker would square it off, interest अलग से देना है। तो ये सारी चीज़ें ना काफ़ी कंसर्न की बन रही है for the brokers, for all these things. But let me tell you, because I hover around the industry, although nobody is saying it openly, but a lot of people are not happy with the kind of decisions which are coming. मैं एग्जांपल देता हूँ,
Decisions coming from what? Regulator?
not just regulator, overall every day there is something और the other. You open the newspaper, हर दिन कुछ आ रहा है, क्यों नहीं है उसको समझते हैं।
Hmm.
पहली चीज़ है, एक तरफ हमें कहा जा रहा है कि ऑप्शन ट्रेडिंग से लोगों का नुकसान हो रहा है, दूसरे जगह पर हमारे ऑप्शन ट्रेडिंग हर दिन एक एक्सपायरी होती है, मंडे को एक एक्सपायरी, ट्यूसडे को एक्सपायरी, वेडनेसडे को।
Hmm. Hmm.
तो जब अगर option trading is so hazardous to wealth, why we have been introducing an expiry trade for every day? Brokerage आता है उससे, सिंपल सी बात है, सबसे ज़्यादा वो है।
Right.
तो पहली चीज़ ये कॉन्ट्रडिक्टरी हो गई। दूसरी चीज़ बोली जा रही है कि ऑप्शन सेलिंग, जिन लोगों को नहीं पता है, ऑप्शन सेलिंग बड़े लोग करते हैं जिनके पास कैपिटल ज़्यादा रहता है, तो उस पर मार्जिन बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। But option selling if done properly is relatively safer than option buying. Option buying में आपने सौ रुपए की चीज़ ली तो वो जीरो हो ही जाएगा। ऑप्शन सेलिंग में आपने सौ के बेचे तो आपको एक सौ बीस पे निकलने का मौका है, एक सौ तीस पे निकलने का मौका है, जो भी है। ऑप्शन सेलिंग पे अगर आप मार्जिन बढ़ा रहे हो तो अल्टीमेटली जो गिनती के कुछ स्मार्ट लोग ऑप्शन सेलिंग छोटे लोग भी करने जा रहे थे थोड़ा पैसा जमा करके, they are also forced to come into option buying. Again that is kind of speculative, again sort of gambling.
It's a vicious circle, चक्रव्यूह है। एक बार एंटर वो करवा के मानेंगे और आप हो जाओगे तो निकल पाओगे।
But इस पे मेरा ये मानना है, देखो क्या होता है कि सबको पता है कि रैट पॉइजन जो है, रैट पॉइजन अगर कोई खा लेगा इंसान तो वो मर जाएगा, बट डजेंट मीन कि आप रैट पॉइजन को बैन कर दो। लाइक वाइज सबको पता है कि भाई स्विमिंग पूल में अगर swimming pool is eight feet deep, किसी को अगर स्विमिंग नहीं आती है, निश्चित भाव से वो आज नहीं तो कल डूब जाएगा अगर वो बार बार कूद रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि हम दुनिया भर के स्विमिंग पूल को बंद कर दें, because there are people who know how to swim. Likewise it doesn't hundred percent make sense कि एक एक करके हम सारी चीज़ों पर रेस्ट्रिक्शंस लगा दें, बिकॉज आप अल्टीमेटली देखिए, आप यूएस में जाइए, a matured market like US, so much of trading volumes is actually coming because of day traders, prop desk, uh, not exactly prop desk, but hedge funds, day-to-day traders. Likewise, अगर हम इंडिया की बात करें तो हमको एक तरफ हम कह रहे हैं कि हम मार्केट को थोड़ा ओपन करना चाहते हैं, ये करना चाहते हैं, बट घूम फिर के हमारे तीन से चार परसेंट का ही पार्टिसिपेशन बच रहा है। बीच में हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी में थोड़ा स्काई रॉकेट होने लग गया था, again we are around the same place.
Right.
In fact अभी एक रीसेंट सर्वे भी आया था कुछ मंथ्स पहले कि मैक्सिमम पीपल के पास दस हज़ार से ज़्यादा अपने डीमैट में है भी नहीं, है भी नहीं।
है भी नहीं।
तो I think जहाँ पर एक साइड
ये भी एक फिगर आई थी ना कि जितने भी डीमैट अकाउंट्स हैं उसमें से बहुत ज़्यादा परसेंटेज एक्टिव भी नहीं है और जो बचे हुए एक्टिव हैं वो फ्यूचर एंड ऑप्शन का।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली कि अगर एक इंसान बिजनेस भी कर रहा है और फ्यूचर ऑप्शन भी कर रहा है, लेट्स से उसको बिजनेस में घाटा हो गया, फ्यूचर एंड ऑप्शन में मुनाफा हो गया, दोनों एक साथ एडजस्ट करके वो अपने टैक्सेशन करते हैं। अगर ये स्पेकुलेशन हो गया तो दोनों का टैक्सेशन एक अलग हो जाएगा। सो मान लीजिए पहले बिजनेस का इनकम सौ रुपये हो रहा था, फ्यूचर एंड ऑप्शन में मतलब पचास रुपये का लॉस था, तो नेट फिफ्टी पे टैक्स भरना पड़ता था।
एग्जैक्टली, अब अलग अलग है।
अब अलग अलग भरना। अगर ये आ गया तो वो चीज़ अगर आ गई, इक्विटी को रिलेटेड कुछ बहुत नेगेटिव आया, I wouldn't be surprise that market might react at least for the short run very violently. But going ahead मेरे को लगता नहीं है कि the government will take so much of chance. देखिए एक सिंपल सी चीज़ है, लेट्स फेस इट, पॉपुलिस्ट ज़्यादा ला नहीं सकते, पॉपुलिस्ट बजट इसलिए भी नहीं ला सकते, लेट्स से अगर सबको प्लीज़ करने के लिए एक पॉपुलिस्ट बजट लेके भी आए तो पहली बात है उनको स्टेट्स में भी इस चीज़ को इंट्रोड्यूस कराना पड़ेगा।
हाँ,
अब कहीं पर कोई दूसरी पार्टी भी है, कहीं दूसरी पार्टी भी है, उनसे वो सब करना, प्लस दूसरी पार्टी ये सब, ये दिखाने की कोशिश करेगी इन देयर एजेंडा कि देखो हमने प्रेशर इतना बना के रख दिया है कि नाउ they are यस, तो दैट इज नंबर वन।
क्या अनाउंसमेंट्स हो गई।
दूसरी चीज़ ये भी हो जाएगी, uh, the government can not, uh, bring a lot of, uh, things at this point of time, considering थोड़ा बहुत उनको लाना पड़ेगा, बिकॉज देखिए मिडिल क्लास थोड़ी फ्रस्ट्रेट तो हो गई है।
चारों तरफ से जब टैक्स की मार पड़ेगी तो क्यों नहीं होगी?
देखिए महँगाई बढ़ गई है, इन मिडिल क्लास क्यों परेशान है? महँगाई बढ़ी हुई है, टैक्स, टैक्स जो सिस्टम है वो बाईस परसेंट से बढ़ गया है, इन्फ्लेशन बढ़ गया है, जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो इतना नहीं बढ़ा है।
इन्फ्लेशन है। एग्जैक्टली।
ऑल द वी कैन से कि चलो थोड़ा इंफ्रा हुआ है, but you go into any metros, you go to Delhi, Mumbai, Pune, Bangalore, कहीं पर भी चले जाओ आप, ट्रैफिक का सीन गलत चल रहा है, पोल्यूशन का अलग चल रहा है, वाटर लॉजिंग हो जा रही है कहीं ना कहीं पे, तो वो इतना ज़्यादा डेवलपमेंट अभी भी हुआ नहीं on the face of it. तो मिडिल क्लास एक्चुअली में भी फ्रस्ट्रेटेड है। And if you would say कि नहीं ऐसा नहीं है, तो and recent, Recently even though कुछ भी कहें, बट रिसेंट जो इलेक्शन हुआ है वहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों ने दिखाया है, दिखाया है।
नहीं नहीं, आई वुड से है, I would completely agree.
वी आर नॉट सेइंग गलत हुआ सही हुआ जो भी है, वो असर दिखा है। Let's face it, even if we somebody is proud कि नहीं हमने जीता है, बट स्टिल वो असर दिखा है। तो देखिए again going to the same thing, ज़्यादा कुछ तो यहाँ पर चेंजेस नहीं दिखेंगे, बट हाँ सरप्राइज एलिमेंट ऑन इक्विटीज हो सकता है आ जाए कुछ।
मुझे याद है कि, um, आई थिंक इंटरिम बजट में अनाउंसमेंट हुई थी, उससे पिछले, uh, जो लास्ट फुल बजट है उसमें अनाउंसमेंट हुई थी, लेकिन पीएसयू बैंक्स के डिसइन्वेस्टमेंट की भी बात चल रही है, अंदर खाने प्लानिंग बात चल रही है।
चल रही है, चल रही है, चल रही है,
सो, जैसे कि आपने बताया कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर बदलाव या बड़े उम्मीदें हैं, So this might be linked with PSU banks की disinvestments.
बिल्कुल। Yes, that could be linked. But again, as I talked about PSUs in general valuations, the stock market may not reward. Maybe वो सारी चीज़ें वो फैक्टर इन तब तक कर चुका होगा। प्रॉब्लम क्या होती है, मार्केट में एक डाउ थ्योरी चलती है। डाउ थ्योरी ये कहती है कि मार्केट सारी चीज़ें पहले से पनप लेता है और उसके बेसिस पे सारी रैली या फॉल होता है। सबसे सिंपल उदाहरण आप देखिए, 2020 में क्या हुआ था, कोविड आया, सब घर पे बैठेंगे, काम कैसे होगा, ये होगा, घर पे बैठे बैठे पूरा क्रैश हो गया।
उसके बाद भी तीन चार महीने तक कुछ काम चालू हुआ नहीं था। टेक्निकली देखिए दुकानें बंद पड़ी हैं पड़ी हैं, लेकिन मार्केट चलने लग गया। और उन ग्यारह महीने में जिस स्पीड में मार्केट भागा, तीस साल में आज तक ग्लोबल में कभी भी ऐसा मार्केट नहीं भागा है, पूरी रिकवरी। अब आप बोलोगे तो लोग तो घर पे बैठे थे, क्यों था? क्योंकि डाउ थ्योरी ने वो सारा जो पेन था वो 2020 मार्च तक उसने पनप लिया। तभी आपको टाटा मोटर जैसा शेयर साठ सत्तर रुपए में मिल रहा था। अभी जिन लोगों का दिल जल रहा होगा वो कहाँ पे पहुँच गया है। तभी आपको सारे शेयर्स, रिलायंस आ गया था आठ सौ, सात सौ, आठ सौ के आसपास आ गया था। तो पॉइंट वही है कि डाउ थ्योरी सारी चीज़ें फैक्टर इन करके चल रहा है। If you talk about defence space, वो पहले से फैक्टर इन कर रहा है कि इतने सारे प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं। If you talk about OMC, वो कैपेक्स साइकिल को ऑलरेडी वो लेके चल रहा है कि ये सब चीज़ें आने वाली हैं। जिस दिन आने लग जाएँगी ना, जब प्रॉपर आएँगी, तब वो स्टैग्नेंट होगा और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आनी शुरू हो जाएगी। तो मेरा एक पहला सजेशन सबको रहेगा कि देखिए मार्केट हो सकता है आगे, जैसे मैंने कहा कब तक इरेशनल रहेगा, we never know, but this is, this would be my this thing कि अगर आप अच्छे खासे प्रॉफिट में कभी बैठे रहते हो तो कभी कभार Paper Profit से निकल के उसको Real Profit भी बना लिया करो। Because I have seen a lot of people जो Paper Profit में तो बहुत ज़्यादा रहते हैं एक point of time, it's just a matter of a few months वो Paper Profit इवापोरेट हो जाता है। तो थोड़ा बहुत हल्का फुल्का लेना भी मेरे हिसाब से बुरा नहीं है। टैक्स भर दो यार, कोई टेंशन नहीं है, but, uh, this would be my suggestion. या
आपने, अम, इस, अम, कॉन्वर्सेशन, इस सेकंड वाले जो हमारा टॉपिक था उसकी शुरुआत में you mention the one percent club, right?
हम्म, हाँ हाँ।
तो ये जो वन परसेंट जो क्लब है हमारा, जो टॉप नॉच है हमारे, अम, कंट्री के, जैसे भी हमने टाटा की बात करी, रिलायंस की बात करी, इन सब के भी अगर आप सेक्टर वाइज Stocks पे देखो तो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन है। मतलब टाटा की भी अगर हम बात कर रहे हैं तो टाटा का एक स्टॉक कहाँ है, दूसरा स्टॉक कहाँ है, पोटेंशियल दोनों में है। अगर हम दूसरे किसी ग्रुप की बात करें, रिलायंस की बात करें, रिलायंस का भी काफ़ी टाइम से चल रहा है, जियो फाइनेंशियल सर्विसेज में ये होगा वो होगा, फिलहाल कुछ होता दिख नहीं रहा। बहुत ज़्यादा, अम, उम्मीदें थी, नथिंग फॉर नाउ, सब शादी में बिजी हो गए <laughs> और I could say कि ध्यान भटक गया या what ever I would say. उसके बाद से अब फिर बात हो रही है कि जियो के साथ मिलकर, मतलब जियो का एक नया आईपीओ आ सकता है, उम्मीद है साल 2025 में आएगा। अडानी, अडानी के ग्रुप के अंदर भी बड़े सारे Stocks हैं, बहुत डिफ्रेंसिएशन है। आपके एनालिसिस के हिसाब से which group, which family in terms of Stocks, in terms of business is going in the right direction, right direction जिसका ज़्यादा फ्रैगमेंट नहीं हुआ है?
Uh, now this might be controversial, but मेरे हिसाब से it would be still the Reliance Group, relatively.
How? Hmm.
I'll tell you, there are smart moves which they are taking जो अपने मार्जिन्स को मेंटेन करने के लिए चल रहे हैं। Let's talk about the telecom space. सारे लोग जब शादी शादी देखने के लिए बात करने लग गए, बीइंग अ लीडर उन्होंने अपने टैरिफ्स बढ़ा लिए।
अब आप इसको ऐसा सिंपल से समझिए, जैसे आपने फूड एग्रीगेटर ऐप्स में देखा था, क्या हुआ था कि पहले उनने फ्री डिलीवरी फ्री डिलीवरी करे, थोड़ा सा बढ़ाया और उनका पूरा मार्जिन किस तरह से बढ़ा। Then they acquired a company, I guess Blinkit उनने एक्वायर करी थी, एंड then पता लगा कि उसकी वैल्यूएशन तो मेन मदर कंपनी से ज़्यादा हो गई, ठीक है, डेट कम है।
ज़्यादा है और डेट कम है।
और उनके फाउंडर ने बाय द वे दो साल पहले बोला था कि हम मेरी ये कंपनी इतना पैसा कमा के देगी जितना हमारा मेन, मेन कंपनी कमा के नहीं देगी। तो बाय द वे सबसे पहले मैं नाम तो नहीं ले रहा कंपनी के, people will type in the comment section में किस कंपनी की बात कर रहा हूँ, लेकिन मैं उनके प्रमोटर की दो तीन अच्छी बातें बताता हूँ, स्मार्ट मूव्स बताता हूँ। पहला, उनके प्रमोटर की एक मीटिंग हुई आज से मे बी एक साल पहले, जब डिसाइड हो रहा था उनके बेटे को, वन ऑफ हिज किड्स जिसकी शादी हो चुकी है पहले, तो उनको रखा जा रहा था कि भाई आपको बोर्ड का मेन बंदा बनाया जाएगा। तो जो बाहर की कंपनी थी, फॉरेन इंस्टीट्यूशन थे, उनने आपत्ति जगाई थी। उन्होंने कहा था कि नहीं, इनको इतना अनुभव नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, और हम इतना बड़ा रिस्क कैसे ले सकते हैं। बट एट द एंड पता था मेजोरिटी पापा ले आएंगे, तो वो लेके आए। लेकिन पापा शायद रिटायरमेंट का भी सोच रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने देखा पनपा और उन्होंने डिसाइड किया कि मैं अपना एक्सटेंड करूंगा आने वाले कुछ साल। व्हाट डज इट शो कि he is smart first of all. वो देख रहे हैं कि ठीक है बच्चों को तो आगे करना ही आज नहीं तो कल, लेकिन जब तक बच्चे थोड़े सूझबूझ के साथ बड़े होके नहीं सीख पाते हैं, मुझे वो कमांड लेके रखनी पड़ेगी क्योंकि मार्केट में परसेप्शन नहीं बिगड़ना चाहिए। दैट इज़ नंबर वन। दूसरी चीज़, सब एक बहुत महंगी बड़ी शादी में जब सब बिजी थे, सब आंकड़ा लगा रहे थे कि भैया 83 करोड़ किसी को दे दिया, वो तो बनियान पहन के आ गया, फिर वो ये सारी चीज़ें चल रही थी। उसी समय पे आप देखो तो अचानक से उन्होंने टैरिफ्स बढ़ा दिए टेलीकॉम के। छोटा सा भी टैरिफ अगर बढ़ा दिया जाता है तो that substantially increases the margin. और ये हमने डिफरेंस देखा है, फ्री से जैसे ही थोड़ा सा उन्होंने पैसा बढ़ाया था तो ये हो गया था। And being a market leader आप देखो दूसरी पार्टी ने भी इमीडिएटली बढ़ा लिया। मैंने तो इसलिए बढ़िया दो साल के साल साल के दो रिचार्ज कर ही दिए पहले से। मैंने बोला ठीक है कर लेते हैं, बढ़ ही गए, मतलब कुछ भी कर लो, माइंड तो थोड़ा मिडिल क्लास जैसा सोच ही लेता है, तो वो चीज़ कर ली।
हाँ। <laughs>
तो वो आप देखिए दूसरा, तो उन्होंने अपने मार्जिन को इनफैक्ट अभी बीच में आया भी था कि ऑल दो शादी हो रही है पर बहू रानी जो लक्ष्मी है उसके आते ही एक महीने के अंदर पंद्रह हज़ार करोड़ आए हैं, नेटवर्थ में ऐड हो गया बिकॉज कहीं कहीं से भी आए।
यहीं से आए हैं।
तो दूसरी चीज़ ये हो गई है। तीसरी चीज़ आप देखो, मतलब स्मार्ट मूव ये है कि अब अगर डेट लिया भी जा रहा है तो उन्हीं चीज़ों के लिए लिया जा रहा है जो कैश जनरेटिंग ऑपरेशंस होंगे। वो ऐसी चीज़ों के लिए नहीं लिया जा रहा है जो कैश जनरेटिंग ऑपरेशंस नहीं होंगे। जैसे दो साल पहले उन्होंने अनाउंस किया कि अब हम रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पे बहुत ज़्यादा काम करना शुरू करेंगे, बिकॉज ही ऑल्सो नोज कि पेट्रोकेमिकल्स की अगर हम बात कर रहे हैं, towards at some point of time ये एग्जॉस्ट होने हैं। हमने साइंस में पढ़ा है फॉसिल फ्यूल्स हैं, ये कभी ना कभी एग्जॉस्ट होंगे। तो समय के साथ जो वो बदलाव करे जा रहे हैं एक टाइम पे, और इनकी पूरी फैमिली की लेगेसी है। पहले टेक्सटाइल्स पे पूरी तरीके स्पाइसेस पे थे, फिर टेक्सटाइल्स पे थे, फिर उन्होंने देखा टेक्सटाइल्स का वो चले गया, विमल आई थिंक सो उनके टेक्सटाइल्स की कंपनी का नाम था, फिर वो पेट्रोकेमिकल्स पे आने लग गए, फिर उन्होंने थोड़ा रिटेल पे ट्राई ज़रूर किया बट वो उतना नहीं चला। उसके चक्कर में एक और कंपनी जो लोग गेस करेंगे उसकी हालत टाइट हो गई, वो बंद होने का आ गया बिकॉज अमेजॉन वर्सेज ये इनका वॉर चला और वो दूसरी खत्म हो गई।
हम्म।
अब उनको पता है नेक्स्ट बड़ा क्या होगा, एक एएमसी स्पेस होगा जिसमें वो एंटर कर रहे हैं। आखिरी सबसे बड़ा आ, मैं आपको बताता हूँ, जैसे बड़ा वेपन जो वो प्रमोटर लेके चल रहे हैं, तो हमारे देश के वो जो सबसे धनी व्यक्ति हैं वो आ रहे हैं ब्रोकरेज इसमें, ब्रोकिंग इंडस्ट्री में, ब्रोकिंग एरिया में।
एरिया में। हम्म।
और इनकी हमेशा से आदत है कि पहले दो साल सब कुछ फ्री दे देते हैं। आने वाले समय में हमको काफ़ी बड़ी बड़ी संस्थाएँ ये कह रही कि अब तो फ्री ब्रोकरेज शायद रहेगा नहीं, यूनिफॉर्म ब्रोकरेज सबको रहना पड़ेगा। कुछ लोग कह रहे हैं कि क्या पता इनकी भी बात हो रही हो, शायद रास्ता बनाया जा रहा हो, मुझे नहीं पता किसके लिए रास्ता बनाया जा रहा है। बट जस्ट इमेजिन हमारे देश के जो है सबसे धनी आदमी है, ये अगर अपना ब्रोकिंग हाउस लेके आते हैं और ये दो साल के लिए तीन साल के लिए फ्री कर देते because he can bear the cost, जहाँ करके बाकी लोगों को फोर्स होगा अपना ब्रोकरेज चार्ज बढ़ाने के लिए।
हम्म।
इंडियंस लव फ्री, हमें फ्री चीज़ें पसंद है, ट्रेडर्स को तो बहुत पसंद है ट्रेडिंग, क्योंकि जो प्रॉप डेस्क चला रहे, जो रोज के हज़ार हज़ार ट्रेड्स कर रहे हो, उसको तो फ्री चाहिए, क्योंकि वो तो ब्रोकरेज देते देते खत्म हो जाएगा। अब जस्ट इमेजिन कीजिए कि अगर ये वाला अपॉर्चुनिटी इनको मिलता है तो वहाँ से भी कितना बड़ा बिजनेस। इनकी एएमसी की बात करें तो एएमसी का टाइप किसके साथ, ब्लैक रॉक के साथ हो रहा है, दुनिया की सबसे बड़ी एसेट मैनेजमेंट कंपनी अगर आपके साथ हो रही है, क्योंकि इसमें माना जा रहा है कि इन्हीं की प्राइवेट संपत्ति सबसे बड़ी चंक ये मैनेज करने वाले हैं। तो स्मार्टनेस की बेसिस पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर है। एक और ग्रुप की अगर हम बात करें जो अगेन लोग गेस करेंगे, उनको डॉग्स का काफ़ी शौक है, ऑफिस में भी काफ़ी डॉग्स रखते हैं और काफ़ी रिस्पेक्टेड भी हैं। तो अगर उनकी मैं बात करूँ तो ग्रुप काफ़ी अच्छा है, लेकिन उनके पास एक बहुत बड़ा चैलेंज आने वाला है अगले दस साल में। पता है क्या है, जो कोई सोच ही नहीं रहा है। और ये मैंने चीज़ H D F C bank के लिए प्रेडिक्ट करी थी आज से जब उन्होंने छोड़ा था, पुरी साहब ने छोड़ा था, तो मैंने यही कहा था कि भाई जो लेगेसी ओन करेगा ना वहाँ पर थोड़ा सा इशू होगा, क्योंकि एक प्राइवेट सेक्टर बैंक जो सबसे ज़्यादा, बैंक्स आर द मोस्ट ये आ, क्या बोलते हैं, सबसे ज़्यादा रिस्क प्रोन एरियाज में रहते हैं विद स्कैम्स एंड ऑल। अगर कोई प्राइवेट सेक्टर बैंक इतने साल से क्वार्टर ऑन क्वार्टर सेम बढ़िया रिजल्ट दे रहा है तो कहीं ना कहीं प्रमोटर का भी हाथ रहता है इसमें, एक अच्छे मैनेजमेंट का। वो जाएंगे तो I don't know. और आप देखिए उनके जाने के बाद ही उनने अपने भी सारे शेयर्स बेचे थे और उसके बाद कितने टाइम तक ये था। तो लाइक वाइज मुझे क्या लग रहा है, अगर आप ध्यान से देखेंगे उनकी भी उम्र हो रही है। हम जिन प्रमोटर की बात करें, द मोस्ट एथिकल ग्रुप के प्रमोटर, उन्होंने कोशिश करी थी आज से कुछ साल पहले अपने एक हेयर को चुनने के लिए, अनफॉर्चुनेटली कार एक्सीडेंट में उनकी मृत्यु हो गई, जिसके बाद से मैं हमेशा बेल्ट लगाता हूँ सामने का।
वो भी नहीं रहे। हम्म।
तो आ, उन अभी तक इतना प्रबल उम्मीदवार नहीं मिला, स्पेकुलेशन चलते हैं।
बिल्कुल भी नहीं है।
तो आप जस्ट इमेजिन, मुझे हमेशा से ये लगता है कि बहुत सारी इंडिया में ना बहुत सारी चीज़ें फेस वैल्यू पे चलती हैं,
बिल्कुल, और इस केस में तो चल ही रही है।
चली रही है। और ये सिर्फ हम कंपनीज की बात नहीं कर रहे हैं। आप देखो नौकरी के लिए कोई जाता है, आईआईटी का है, आईआईएम का है, नौकरी मिलेगी, फंडिंग के लिए जा रहा है, आईआईटी प्लस आईआईएम, तुमको पहले फंडिंग मिलेगी।
हम्म, डबल। हम्म।
लाइकवाइज हमारे देश में एक ट्रस्ट बिल्डअप होता है एक प्रमोटर के नाम पे।
अब वो प्रमोटर बहुत उम्र के हो गए आप लेटेस्ट कुछ वीडियो देखेंगे चलने पे भी उनको थोड़ा इशू हो रहा है।
हम्म।
अगर हमको एक स्ट्रांग लीडर सामने नहीं मिलता है तो कंपनीज और हिस्ट्री ये चीज़ बयां कर चुकी है। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा यूएस से। वैंडरबिल्ट करके एक व्यक्ति थे, वैंडरबिल्ट रेलवे के किंग माने जाते थे।
हम्म।
वैंडरबिल्ट के साथ क्या हुआ, वो चाहते थे मेरा जो बेटा है वो आगे लेके जाए लेगेसी, लेकिन उनके बेटे की दुर्भाग्यवश मृत्यु हो गई थी बहुत यंग एज में। बड़े बेटा जो सबसे स्मार्ट था और छोटा बेटा थोड़ा निठल्ला था, मतलब निठल्ला इन द सेंस उसको नहीं आता था, बट उनने सोचा कि बड़ा बेटा चले गया अब क्या करूं, किसी को तो लेगेसी देनी पड़ेगी, और छोटा बेटा सही में मतलब स्मार्ट नहीं था, तो छोटे बेटे को उनने आगे किया। पहले बोला ट्रेनिंग तो दें तुमको, आगे जाओ तुम डील्स नेगोशिएट करो। धीरे धीरे सारे कॉम्पिटिटर्स को समझ में आ गया कि इनके छोटे बेटे को तो उल्लू बनाया जा सकता है। तो डील ऐसी होती थी कि जहां पर इनको उस समय पे 12 मिलियन डॉलर्स का फायदा होना चाहिए था, उनको सिर्फ एक मिलियन डॉलर का फायदा हो रहा है या कुछ नो प्रॉफिट नो लॉस, बाकियों का फायदा हो रहा था। तो एक पोजीशन पे तो ऐसा हो गया था कि उनका बेटा उनको नुकसान के सौदे करा रहे थे, वो मौके दे रहे थे, वो करवा रहे थे। उसके बाद उनका धीरे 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 करके एम्पायर फेड होना शुरू हो गया था। तो वही चीज़ बहुत सारे कंपनीज के साथ भी होता है। तो अगर आगे वाला जो संभालने वाला है, क्योंकि देखिए उन्होंने शादी तो करी नहीं, हम जिन प्रमोटर की बात कर रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं है कि वो फैमिली उधर से ही निकलने वाली है, कोई दूसरा एक है, कुछ नाम लिए गए हैं कि ये ये सारे चीज़ लेंगे, बट वो इतना स्ट्रॉन्ग नेम्स नहीं है। तो आई थिंक वहाँ पर वो चैलेंज हो गया।
नहीं है।
तीसरे अगर ग्रुप की बात करें तो
बट दूसरे ग्रुप में मैं ये भी कहना चाहूँगी कि उनकी पिछले कुछ पुरानी जो डील्स हैं वो हमारे देश के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एविएशन के अंदर उन्होंने वापस
इंपॉर्टेंट है, बट एक आप हिस्ट्री देखिए ना, वो जब भी कोई बड़ा डील करते हैं उसके बाद कभी ना कोई बहुत बड़ा डेट वाला डील कर देते हैं, जिसके चक्कर में दस साल तक उनके बैलेंस शीट की लगी पड़ी रहती है। कभी वो कोरस जैसा कुछ उठा लेते हैं, कभी फिरंगी ईगो में आके वो बड़ी गाड़ी का कुछ उठा लेते हैं, फिर दस दस साल तक आप देखो, हमने जो एक मोटर वाली कंपनी की बात करी है, लोग कमेंट्स में बताएंगे, वो मोटर वाली कंपनी सत्तर अस्सी रुपए की आ गई थी, फिर उसके बाद ऊपर गई, उसके पहले पाँच साल परफॉर्म नहीं करी थी,
हाँ। हम्म। और पिछले डेढ़ साल के अंदर उसने आउट परफॉर्म कर दिया।
वो तो खतरनाक कर दिया। तो वो पाँच छः साल क्यों नहीं करी थी? वही था, वो पुराना वाला कर्जा को चलाया जा रहा है, चलाया जा रहा है।
अब जाकर बुक्स क्लीन हुई है।
सेम स्टील कंपनी के साथ हो गई थी। हम सेलिब्रेट बहुत करते हैं कि भैया कोरस ले लिया, कोरस ले लिया, लेकिन क्या हुआ था उसके बाद?
हम्म।
तो वही चीज़ वो कर देते हैं, मतलब वो जोश जोश में आके देश के लिए ना ये वाली चीज़ कर देते हैं। नो डाउट देश के लिए वो जो चीज़ें करते हैं वो बहुत ही सुपर्ब है, ट्रस्ट उनका बहुत बढ़िया काम करता है, बट ये अगर टाइम लगता है।
टाइम लगता है,
और दूसरी चीज़ ये भी मैंने देखी हुई है कि देखिए आप एक बॉल को ऊपर फेंकोगे ना, वो जाएगा जाएगा जाएगा, कहीं पर तो रुक के वो नीचे आएगा, वो एक बैलेंस आएगा।
नीचे आएगा ही। हम्म।
तो जिस स्पीड से चीज़ें गई हैं ओवर द लास्ट तीन चार साल, अगर कोई सोचता है ये कभी नहीं रुकेगा, वो सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। कंसोलिडेशन का फेस आता है। आप लोगों को बताऊं, समय था जब एच यू एल जैसा स्टॉक सात साल नहीं चला था, रिलायंस जैसा स्टॉक आठ साल नहीं चला था, I T C जैसा स्टॉक पाँच साल नहीं चला था। तो क्या गारंटी है कि ये जो स्टॉक्स अभी इतने भागे हैं ये नहीं रुकेंगे?
प्रॉब्लम है हमारे पास रिसेंसी बायस होता है। रिसेंसी बायस का अर्थ होता है हमने जो रीसेंट टाइम पे देखा ना, एक दो साल में जो चीज़ हुआ है, हम हम उसी को सच मान लेते हैं, हम सब पुराना भूल जाते हैं।
वही हम जज
तो अभी भी वही चीज़ हो रहा है। बाजार ऊपर के ऊपर क्यों जा रहा है? क्योंकि कुछ लोग अभी भी डाउटफुल होते रहते हैं। जिस दिन पूरी दुनिया बुलिश हो जाएगी उधर से पलटना शुरू हो जाएगा। और अभी सब हो नहीं रहे, अभी भी लोगों के अंदर उम्मीद है कि नहीं, जब तक हमारी रूलिंग गवर्नमेंट ये है वो है ये है वो सारी चले, कहीं ना कहीं एक फुल स्टॉप आएगा, थोड़ा सा वो आएगा।
हम्म।
बट लॉन्ग रन की अगर हम बात करें तो नो डाउट इंडिया बहुत स्वीट स्पॉट पे है। अगर अभी हम बात करें, अच्छा देखिए, हमने जब लास्ट वीडियो हमारा शूट किया था तब हम तीन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी के आसपास ही थे। अभी हम साढ़े चार पे चल रहे हैं, ऑलमोस्ट पाँच की हम बात कर रहे थे कब आएगा ये तो
तब हम बात करते थे कि कभी सेंसेक्स पिछहत्तर हजार होगा, और अभी एक साल भी नहीं हुआ।
गा एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
हाँ।
तो देखिए ये सारी चीज़ें होंगी। अब मुझे जिस स्पीड पे ये चीज़ें चल रही हैं, going ahead again on a realistic target, ऊपर नीचे ये सारी होने के बाद I wouldn't be surprised अगर इकोनॉमी के स्केल की बात करें तो over the next five to seven years we can be a fifteen trillion dollar economy. I wouldn't be surprised. But उसमें एक चीज़ है कि जिस तरह की स्पेंडिंग, जिस तरह की सारी चीज़ें हैं, planning on the infrastructure front has to be great, because infra अगर बहुत बढ़िया रहेगा तब बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर पॉजिटिव होने लगेंगी। तो यस, अगर आप लॉन्ग रन के लिए खेल रहे हो तो index is a place where you should be considering to invest your money. But sector specific again P S Us पता नहीं मेरे को, this is my personal view कि कभी ना कभी थोड़ा सा ठहर जाएंगे वो।
यहाँ पे मैं बात करूंगी, आपने इंडेक्स की बात करी, पिछले एक डेढ़ महीने के अंदर सरकार की तरफ से हमने देखा है कि, अम, इंडेक्स, नए इंडेक्स भी लॉन्च हुए हैं, इंट्रोड्यूस हुए हैं।
करेक्ट, करेक्ट,
ट्रैवल एंड टूरिज्म के अंदर काफ़ी ये एंटर करने की कोशिश कर रहे हैं। सो डू यू थिंक कि ये स्पेस एक्सप्लोर कर रहे हैं और ये इनका एक्सप्लोरेशन इन्वेस्टर्स के लिए आगे चल के काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है?
यस यस, ये एरिया भी जो एक्सप्लोर कर रहे हैं ये इन्वेस्टर्स के लिए फ़ायदेमंद बिल्कुल हो सकता है। यही आप खुद इस हिसाब से देखिए, देखिए कभी कभार तो हमको कॉमन सेंस अगर हम लगा लेना तो बहुत सारी चीज़ों का हेल्प हो सकता है। तो आप देखो, जैसे आपने ट्रैवल वाले इंडस्ट्री की बात करी है, that is definitely an industry to look after. उसी तरह से आप देखो अल्फा करके भी इनने कुछ निकाला, कुछ कुछ नए नए एक्सपेरिमेंट ये करते जा रहे हैं। तो आई एम नॉट सेइंग कि इनके सारे एक्सपेरिमेंट सही होंगे। जैसे मैं आप लोगों को बता दूं कि डेरिवेटिव्स के टाइम पे आज से कुछ साल पहले इन्होंने इंडिया विक्स के फ्यूचर्स निकाले थे, दैट एक्सपेरिमेंट फेल्ड। इसी के तरह इन्होंने कुछ साल पहले आईटी के ई टी एफ्स तो चलिए अभी चल रहे हैं, उसमें इतनी लिक्विडिटी नहीं है, बट आईटी इंडेक्स की ट्रेडिंग भी इन्होंने निकाली थी, बट वो उतनी नहीं चली। चली कौन सी? हमारी बैंक निफ्टी सबसे ज़्यादा चली क्योंकि उसमें लिक्विडिटी है, बहुत बढ़िया बारह बैंक है।
हाँ। <laughs>
अब देखिए इंडिया की तो सबसे बढ़िया बात ये है, हमारे अगर इंडेक्स को हिलाना है तो हमको सिर्फ पाँच से छः Stocks हिलाना है, दैट्स इट.
बिल्कुल।
क्योंकि हमारे टॉप एट स्टॉक तो पचास परसेंट से ज़्यादा का वेटेज रख ले रहे हैं, बाकी सब तो चुत्तू चुत्तू एक परसेंट, दो percent, zero point five percent है। आठ दस स्टॉक में से तीन चार हिला दिया आपने, पूरा इंडेक्स हिला दिया। अभी भी आप देखो, बाय द वे बिकॉज आप इंडेक्स की बात करो, मैं दूसरा एक एंगल पहले इधर बता देता हूँ। हमारा इंडेक्स वैसे भी मैनेज हो रहा है, हमारा इंडेक्स पूरी तरीके से मैनेज हो रहा है। सिंपल उदाहरण है, एक कोई बड़ी कंपनी मान लो रिलायंस का रिजल्ट खराब हो रहा है तो उस दिन तीन आईटी कंपनी को उठा देते हैं ताकि इंडेक्स बैलेंस रहे। फिर मान लो आईटी, आईटी बढ़िया चल रहा है, इन्फोसिस, इन्फोसिस बढ़िया चलने लग गया, लेकिन बैलेंस बना के रखना है वहाँ पे, तो मिड कैप स्मॉल कैप को गिरा देंगे। तो आप देख रहे हो पूरी तरीके से एक बैलेंस बनाया जा रहा है कि अच्छा इतना वेट है, इतना वेट है, इतना वेट है, कौन कर रहा है क्या कर रहा है हमें नहीं पता, इसको ऑपरेटर कह सकते हैं, लेकिन बैलेंस तो बना के जाया जा रहा है। आप पूरा आप नोटिस करो, दो रिजल्ट खराब होंगे किसी हैवी वेट के, तीसरा आके उठा के रख देता है कि भैया बैलेंस बना के रहे, हमको गिरना है लेकिन उतना नहीं गिरना है, हमको पूरा बैलेंस बना के चलना है।
तो ये करता कौन है? ऑपरेटर ऑपरेटर हम कह रहे हैं मतलब who could be the operator?
यार देखिए, जो ऑपरेटर हैं, ऑब्वियसली बात है, जब इतने बड़े इंडेक्स को अगर मैनेज किया जा रहा है तो ये ऐसे नहीं है कि गली नुक्कड़ के बैठे हुए लोग हैं, ये वो वाले नहीं है जो सिर्फ स्मॉल कैप को ऑपरेट करते हैं, ये हैं जिनके पास है मोटा बड़ा पैसा, और ये वो हैं जिनको दिल्ली से आदेश शायद आ रहे हैं कि चीज़ें रोक के रखो।
हम्म। पैसा। हम्म।
दिल्ली की मतलब, मतलब पालिका बाजार की बात करो, इधर उधर से मतलब कहीं से आ रहा होगा, सरोजनी से आ रहा होगा, जो भी है, तो इनको बता बोला जा रहा है कि ये बैलेंस।
हम्म। <laughs>
देखिए एक सिंपल सी बात है, सारा सेंटिमेंट का खेल रहता है।
हम्म।
किसी भी चीज़ के लिए अगर शेयर बाजार एक मेट्रिक बन जाता है, चाहे एफ आई एस के लिए लिए, चाहे किसी के डी आई एस के लिए लिए, चाहे भारतीय लोगों के लिए लिए, तो उसको बैलेंस बना के रखा जा रहा है। तो इंडेक्स को तो मैनेज किया जा रहा है। प्रॉब्लम यही है कि जिस दिन लोगों का काम खत्म हो जाएगा और इंडेक्स को मैनेजमेंट थोड़ा सा रोक दिया जाएगा, तो वो जो फ्लफ बना है ना वो फूट जाएगा। मैं डरा नहीं रहा हूँ लोगों को, अगर लग रहा होगा मैं डरा रहा हूँ, बट फ्लफ है और ये क्लियरली दिख रहा है। तो इसका सबसे सेफ साइड है, जैसे मैंने बात करी, blue chips are still a better way to go ahead. Valuations उनके अभी भी रीजनेबल लगते हैं मुझे, क्योंकि उनने इतना परफॉर्म नहीं किया है, वहाँ पर पोटेंशियल है ज़्यादा। वो आपको उतने ज़्यादा रिटर्न नहीं देंगे कि ये जैसे साल साल में सेफ बेट है।
बट सेफ बेटर
और वहाँ पर जैसे हमने बात करी, एफ आई आईज भी कहाँ आएंगे, एट द एंड वहीं पर आनी है।
वही आएंगे।
तो घूम फिर के मेरे, मुझे ये लगता है कि जब भी मार्केट एक थोड़ा स्टेबल मोड, कंसोलिडेशन मोड में जाएगा, हो सकता है छः महीने, आठ साल, छः महीने, एक साल, डेढ़ साल, जब भी चले जाएगा, उस समय पे ये सारे परफॉर्म। और स्मॉल कैप और मिड कैप की, क्योंकि आपके काफ़ी व्यूअर्स, कितने लोग हैं कमेंट्स में बताना कितने स्मॉल कैप और मिड कैप में ही लगा के बैठे हो, माइक्रो कैप में लगा के बैठे हो, उनके लिए एक चीज़ मैं बता दूं, small cap and mid cap की एक खासियत है, आप जाके पूरी हिस्ट्री चेक कर लो, ये दो से तीन साल खतरनाक परफॉर्म करेंगे जब भी इनका साइकिल रहता है, उसके बाद चार साल परफॉर्म नहीं करते।
ये परफॉर्म करने वाला समय अभी चल रहा है, फेज अभी सभी कुछ चल रहा है अभी तो।
चल रहा है अभी तो आप देख लो ना, चल रहा है। तो दो से तीन साल तो ये ऐसे चलेंगे, there is no looking behind कि भैया ये अब ब्लू चिप मान बन के ही मानेंगे, ऐसा चलेंगे। लेकिन उसके बाद अच्छा आप और एक चीज़ देख लो, आज से एक डेढ़ साल पहले, ये लोगों के लिए होमवर्क है, आज से एक डेढ़ साल पहले हमारे पास कितनी ऐसी कंपनी थी जिनका मार्केट कैप बीस हज़ार करोड़ के ऊपर था, और आज जाके देखो कितना किए।
कितनी है।
सो द नंबर्स, आप खुद शॉक हो जाओगे कि कितना है। तो ये, इसको हम कहते हैं यूफोरिया। मैं अभी बीच में पढ़ रहा था, जो बफेट इंडिकेटर कहते हैं, एक बफेट इंडिकेटर होता है, मैं कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहूँगा वो क्या है, लोग गूगल कर सकते हैं। तो बफेट इंडिकेटर एक बफेट साहब का एक बहुत फेमस इंडिकेटर होता है जो बताता है कि भाई किसी भी इकोनॉमी की वैल्यूएशन कितनी चल रही है। हम बफेट इंडिकेटर के ऊपर वाले स्लैब में आ गए हैं, हमने टच कर लिया है।
So is it a good thing for India?
It is not in terms of valuation,
It is overvalued.
it is over valued, it is over valued. वो थोड़ा सा आके स्टेबल होगा, फिर ऊपर जाएगा, then things would be normal. तो अगर इसको मैं क्रक्स में बोलूं तो सिंपल सी बात है, कुछ Sectors जो बहुत ज़्यादा ओवर हाइप्ड हो गए वहाँ पे संभल के रहो, थोड़ा सा अपना बचा के रखो। दूसरी चीज़ ये है कि जो सेफ बेट्स हैं, लार्ज कैप जो बहुत ज़्यादा परफॉर्म नहीं करी हैं, वो सेफ बेट्स होंगी आपके लिए। It is anyways going to give you more returns than the fixed deposits. तीसरा पैटर्न को समझो, हम एक चीज़ तो मिस कर रहे हैं, Fed, Fed rate cut expect क्या कर रहे हैं, जुलाई की शायद लोग बोल रहे हैं, मेरे को लग नहीं रहा, वो हो सकता है अगस्त सितंबर खींच दें, लेकिन यूजुअली पैटर्न ये देखा गया है कि जब करने लग जाते हैं उसके बाद त्राही त्राही धीरे धीरे करके शुरू हो जाती है।
Hmm. हाँ, बिल्कुल।
अब वो पुराना भी देखो, 2008 के आसपास भी देखो, वही चीज़ हो गई थी जब,
और अभी तो इलेक्शन टाइम है वहाँ पे, तो मतलब त्राही, ज़्यादा त्राही भी हो सकती है। You never know.
you never know, you never know. तो ये वाली चीज़ है। In fact somebody close to industry was speculating and telling me कि यूएस में शायद ये प्लान हो सकता है कि भाई ट्रंप साहब थ्रू हिज लॉबी, विदेशियों के लॉबी के थ्रू कोशिश करेंगे कि बाइडेन साहब के राज में पूरी तरीके से यूएस Stocks को हैमर किया जाए।
हो,
हाँ, क्यों? क्योंकि अभी इसको एक सिंपल सा लेके रखिए, सौ रुपये पे कोई चीज़ है, हम मान लेते हैं मार्केट सौ रुपये पे है, नैसडैक वैसडैक का वैल्यू नहीं ले रहा हूँ मैं, सौ रुपये पे है। सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये ले जाने पे उतना मज़ा नहीं आएगा, हम परफॉर्मेंस क्या दिखाएँगे, पचास से डेढ़ सौ ले जाने में बड़ा मज़ा आएगा, दिखा सकते हैं कि हमारे टेन्योर पे देखो पचास से डेढ़ सौ गया है। तो प्लानिंग ये रहेगी कि हर जगह एक नेगेटिव सेंटिमेंट बनाया जाएगा, पूरी तरीके से तोड़ा जाएगा, ट्रंप साहब आएँगे, ट्रंप साहब उठाएँगे, उस समय पे वो पूरी तरीके से इकोनॉमी वहाँ पर उठेगी। बट ये हमने हमेशा देखा कि अगर यूएस में कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कुछ भी आता है तो उसका एक रिपल इफेक्ट, भले हम जितने भी स्ट्रांग हैं, आएगा, सब में आएगा, तो वो वाली चीज़ होगी।
सब में आता है, वर्ल्ड वाइड।
तो going ahead, if not from our country, the trigger could be from other country. एक और पैटर्न कृपया करके नोटिस कीजिए, जब हम आज ये वीडियो शूट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि यार मार्केट तो रोज ऑल टाइम हाई मार रहा है, लेकिन हमारा पोर्टफोलियो रोज ऑल टाइम हाई नहीं मार रहा, क्या हो रहा है?
हम्म।
वही हो रहा है, चार पांच स्टॉक, आठ स्टॉक, फिफ्टी परसेंट वेटेज, इंडेक्स को पूरा मैनेज करके रख दिया गया है। आपका पोर्टफोलियो उसमें से दस स्टॉक है, दस में से छः किसी दिन गिर जाते हैं, चार स्टेबल रहते हैं, फिर तीन। तो पॉइंट ये है कि काफ़ी सारी चीज़ें इंडिकेशंस दे रही हैं कि साइक्लिक चीज़ें हो रही हैं, थोड़ा बहुत इधर हो रहा है। IT sector has started performing.
How about power sector?
Power sector looks good, but again कुछ कुछ कंपनीज में वही कैपेक्स, देखिए एसेट बेस्ड
लेकिन सरकार काफ़ी अनाउंसमेंट्स कर रही है, अभी बीच में भी करी थी।
कर रही है। देखिए वहाँ पे पोटेंशियल है, मैं इसको डिक्लाइन नहीं कर सकता हूँ, वहाँ पे पोटेंशियल है। तभी आप देखोगे जो, जो एंड होते हैं, सी से एंड होते हैं जो कंपनीज, काफ़ी सारी पावर कंपनीज है जिनका तीन लेटर के वो होते हैं, तो शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं, तो सी सी से जो एंड हो रहे हैं they perform really well and they continue to perform well.
हम्म हम्म हम्म
अगर मार्केट पूरी तरीके से गिर भी रहा है तो ये उस लेवल पे they are not coming down.
hmm
तो वो इसलिए कहीं ना कहीं वहाँ पर, हाँ वहाँ पर लगता है कि, एंड आप वो देखिए ना, आप डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से देखिए, पावर सेक्टर एक ऐसी चीज़ है, हम क्या बोल रहे हैं कि इकोनॉमी को ग्रो करना है, इंफ्रा ग्रो करना है, हर चीज़ के लिए पावर तो लगना ही है, चाहे वो रिटेल कंजम्पशन बोले चाहे हम कॉर्पोरेट कंजम्पशन बोले।
चाहिए।
तो power sector looks decent to me in terms of sector. Tech sector also looks decent to me, but tech sector is also scary. अभी जब हम बात कर रहे हैं, अभी आप देखिए
माइक्रोसॉफ्ट पूरी दुनिया हिला दी, मतलब हाथ से बोर्डिंग पास निकाले जा रहे हैं, मेट्रोज रुक गई अक्रॉस कंट्रीज, फ्लाइट्स, मतलब इमेजिन नहीं करा था something as big as that company और इतना बड़ा लैप
हाथ से बोर्डिंग पास बन रहे हैं। एग्जैक्टली। एक वीक में, एक वीक में हमें टेक्नोलॉजी फ्रंट पे दो से तीन लैप्स दिखे बाय द वे. ये तो एक हो गया, चलिए बग वाला इशू हो गया जिसमें पूरी दुनिया हिल गई, आपको ब्लू स्क्रीन दिख रही है, एम्प्लॉयज़ परेशान हैं, सब कुछ परेशान है। दूसरा टेक्निकल फ्रंट में हैकिंग का देखिए, हमारे देश की एक क्रिप्टो बेस्ड कंपनी
क्रिप्टो इतना बड़ा या हादसा ही कहेंगे इसमें।
200 मिलियन डॉलर। अच्छा बाय द वे इसमें एक इंटरेस्टिंग टेक ये भी है कि ये जो क्रिप्टो कम, अच्छा, पता नहीं होगा लोगों को, ये जो क्रिप्टो कंपनी है जिसका ये हुआ है, आज से चार साल पहले मेरा किसी एक Social Media प्लेटफॉर्म पे इनके फाउंडर से हीटेड आर्ग्यूमेंट हुआ था।
हम्म
आर्ग्यूमेंट नहीं, हम डिबेट कर रहे थे, और अब तो इनके फाउंडर खुद ही भागते रहते हैं इधर उधर दूसरे देशों में।
हम्म हम्म
तो ऐसा अभी स्पेकुलेशन बताया जा रहा है कि ये कह रहे हैं बाहर के हैकर्स हैं, बट you never know, ये शायद इन्हीं की मिली भगत है इंटरनल।
हम्म। वैसे अम, हम ऑडियंस को बोलेंगे कि आप जिस कंपनी की बात हो रही है उसका नाम कमेंट सेक्शन में लिख के बताएँ, सो that at least we also.
काफ़ी लोगों के पैसे फंसे। आप सोचिए इस फर्म में जो ये 200 मिलियन डॉलर गए, मेरे पहचान वालों को कोई बता रहा है 50 लाख मेरे उस पर अटके हैं, 25 लाख मेरे उस पर अटके हैं।
Hmm hmm
अभी हाल फिलहाल में मैं जब गोवा से आया हूँ तो वहाँ पर एक बंदे ने बताया 25 लाख सर मेरे उसमें अटके पड़े हुए हैं।
इससे साफ पता चलता है हम एक टेक्नोलॉजी पे कितना ज़्यादा डिपेंड। और ये तो चलो आपने क्रिप्टो की बात करी, एवरी थर्ड डे बड़े बड़े ब्रोकिंग हाउसेस में ग्लिच आ रहे हैं, खरीद नहीं पा रहे, बेच नहीं पा रहे, ऑर्डर अटक गए, एग्जीक्यूट नहीं हो रहे, लाखों रुपए लोगों के जा रहे हैं। एक कंपनी ने तो एक कस्टमर का पैसा रिटर्न भी किया है टू सम एक्सटेंट। वाई, मतलब what is happening, you know when you dealing with your money and lot of money, you need to trust.
The the thing is, जिस, जिस कंपनी की आप बात कर रहे हैं, आप एक इंटरेस्टिंग चीज़ नोटिस कीजिएगा, वेरी स्ट्रेंज, उसी सेक्टर में बाकी ब्रोकिंग कंपनीज हैं, उन बाकी ब्रोकिंग कंपनीज को कुछ ना कुछ पेनल्टी आज तक लगती आई है, इस कंपनी को आज तक एक भी नहीं लगी है।
Hmm hmm what for, why?
इनके फाउंडर्स को जाके आप चेक कीजिए, इनमें से एक फाउंडर बोर्ड का मेंबर है।
हम्म।
जब आप अंदर ही बैठे हुए हो तो कहाँ से ये चीज़ होगी? That is number one. Otherwise इनके तो ग्लिचेस बहुत बड़े बड़े हुए हैं, multiple multiple.
वो और एक बार नहीं होते, एवरी थर्ड डे। मतलब आप Social Media पे, if you go on Twitter, if you go on like,
I think last हम जब बात कर रहे हैं, लास्ट दो महीने में आठ बड़े ग्लिचेस हो चुके हैं, आठ बड़े ग्लिचेस, तो आप समझ सकते हैं।
एक तो वो चार तारीख को जब रिजल्ट आया उसी दिन कोई सेल नहीं कर पा रहा, और उस दिन selling and buying was very crucial. मतलब मार्केट गिर रही है, गिर रही है, टूट रही है,
एब्सोल्युटली, जिसने लेके रखा उसको बेचना है, जिसको नहीं लिया उसको खरीदना है।
जिसने नहीं लिया उसे ले, मतलब On such important days
so, यही तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि यहाँ पर हमारे देश में अभी तक सैडली उस हिसाब का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना है फॉर द ब्रोकर्स। और वहीं पर हम बात करते हैं कि सुबह से रात तक का हम ब्रोकिंग सिस्टम बना देंगे कि दिन भर आप ट्रेड करो, ये करो।
T plus three, T plus two, T plus one, लेकिन जब करोड़ों लोग आते हैं प्लेटफॉर्म पे करने तो अटक जाता है।
exactly. तो, तो मैं ना इस पे ये कहूँगा कि आई थिंक, uh, इस पे कहीं ना कहीं, uh, फोकस भी होना चाहिए, uh, रादर देन फोकसिंग। जैसा मैं छोटा सा बट, uh, ये वाली चीज़ कहूँगा कि ये और सारे ब्रोकर्स वाले जो सिस्टम है, they are actually coming under SEBI, SEBI regulate करती है। तो मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं ये जो इतनी ज़्यादा ग्लिचेस हो रही हैं, instead of just focusing upon margins कितने बढ़ने चाहिए, ऑप्शन ट्रेडिंग, वो तो आप कीजिए, बिल्कुल सही कर रहे हैं। मैं तो कह रहा हूँ कि हाँ ऑप्शन ट्रेडिंग हर बंदा कर रहा है, मैं, और इट इज़ वेरी रिस्की, नुकसान होते हैं, मेरे भी नुकसान होते हैं, सबके नुकसान हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इनको रोकना चाहिए, दैट इज़ परफेक्टली फाइन। लेकिन एट द सेम टाइम ये जो ब्रोकर्स के साथ इतने सारी चीज़ें हो रही हैं, इनके साथ भी मीटिंग्स बैठनी चाहिए, इनको क्लियर गाइडलाइंस होनी चाहिए, they should be held liable कि बॉस अगर इसके कारण अकाउंटेबल होने चाहिए कि भाई इतना अगर नुकसान हो रहा है, तब जाके, जब तक वही है हमारे बचपन की आदत, जब तक लठ नहीं पड़ती है तब तक कोई वो स्ट्रिक्ट नहीं होता है।
अकाउंटेबल। और एक का पैसा वापस कर दोगे, करोड़ों लोग बैठे हुए हैं,
एब्सोल्युटली, कितने सारे लोग हैं कंप्लेन करते करते थक गए हैं, वो अपने काम में लग गए, बोले कुछ होना जाना है नहीं।
जिसका दस हजार लगा है वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना जिसका दस करोड़ लगा है।
यार मान लीजिए दस हज़ार वाले की सैलरी दस हज़ार है, तो उसके लिए कितने, कितने, कितनी बड़ी बात हो जाती है। ये अंदर की बात बताता हूँ। अ, अ, एक यूएस में कंसेप्ट चलता है, वो इंडिया में आ गया है। कोई भी ब्रोकर ये खुद से नहीं बोलेगा, उसको कहते हैं black box theory. What is this black box theory? देखिए क्या होता है कि विदेश में आपने एक, अ, कंपनी का नाम सुना होगा, रॉबिनहुड, ठीक है।
या
रॉबिनहुड में वो तो रिटेल का ब्रोकर था, कुछ ब्रोकरेज चार्जेस नहीं लेता था, तो कमाता कैसा था? तो वहाँ पर एक ब्लैक बॉक्स थ्योरी चलती है। तो रॉबिनहुड के जो मेन इन्वेस्टर्स थे, दे वर रनिंग हेज फंड्स, जो बड़े-बड़े फंड को मैनेज करते थे। तो वो बड़े-बड़े फंड वाले बोलते थे कि देखो हम पैसा कब कमाएँगे, जब नाइन्टी परसेंट लोग डुबाएँगे। नाइन्टी परसेंट जो डुबाने वाले वो कहाँ पर है? वो रॉबिनहुड में है। माइक्रो सेकेंड्स में आप हमको इनका डेटा दो, कहाँ पर इनका स्टॉप लॉस लगा है, कहाँ पर टारगेट लगा है, कहाँ पर ट्रेड लगा हुआ है। हमारे सिस्टम्स इतने तेज हैं, माइक्रो सेकेंड्स में हम उसका रिवर्स ट्रेड ले लेंगे। कि उनके सिस्टम ने अगर देख लिया अच्छा सौ लोग इधर बैठे हुए हैं सेल करने के लिए, हम फटाक से बाय कर देंगे, इनका स्टॉप लॉस सेट करेंगे, हमारा वो खटाक से दो परसेंट का फायदा हो गया। और ऐसे कर करके उन्होंने अरबों, करोड़ों नहीं अरबों रुपए कमाए। ये ब्लैक बॉक्स सिस्टम इधर भी आ गया है। अच्छा, तो बड़े बड़े फंड्स हैं, बड़े बड़े लोग हैं।
कौन कर रहा है ये?
अगर मान लीजिए हाइपोथेटिकल एग्जांपल दीजिए, आपके पास अरबों पैसे हैं, आप सिंपल सा बोलते हो कि भाई तुम्हारे पास इतने सारे लोग, छोटे छोटे लोगों ने ब्रोकिंग में अपना अकाउंट खोल के रखा है, तुम बस माइक्रो सेकेंड में हमको बता दो कहाँ पर सबसे ज़्यादा रिटेल लोगों ने आज इंट्राडे ट्रेड में बाय करके रखा हुआ है। एक बार में सेल करो, दो परसेंट जब स्टॉक गिरेगा इंट्राडे में, अपने आप लोगों के स्टॉप लॉस हिट होंगे, ट्रिगर होंगे, वो दो का पाँच परसेंट हो जाएगा, तीन परसेंट का फायदा हुआ, निकल लो।
ये स्केयरिंग मी, ये डरावना है।
ये ब्लैक बॉक्स मॉडल बाहर चलता है, बाहर इसको एक्सेप्टेबिलिटी मिली है, यहाँ पर इट इज़ इलीगल। काफ़ी लोग कहेंगे नहीं होता है, लेकिन होता है। उदाहरण के तौर पे को-लोकेशन वाली चीज़ भी यहाँ पर परमिटेड नहीं थी। पहले लोग बोलते थे नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है। फिर को-लोकेशन स्कैम बाहर आया, पता लगा साल साल के पचास हज़ार करोड़ रुपए तक बना के लोग गए हैं through the colocation scam. Colocation जिनको नहीं पता, तो हमारे ब्रोकरेज में जब हमको फीड में जो हमको प्राइसेस दिखते हैं ना, फ्लक्चुएट होते हैं, वो पंद्रह सेकंड डिले पे आते हैं। को-लोकेशन पे वो माइक्रो सेकंड्स एक सेकंड में आ जा रहा है। तो आप जस्ट इमेजिन करो, अगर एक सेकंड में वर्सेस पंद्रह सेकंड पूरी दुनिया हिल सकती है। कोई बड़े फंड का ऑर्डर आ रहा है, वो हमको इंस्टेंट दिख जा रहा है। So this is the big thing. तो ब्लैक बॉक्स थ्योरी यहाँ पर आ चुकी है। तो इसके कारण भी कई बार ब्रोकर्स को बंद किया जाता है कि सामने वाले का काम हो गया, अब चालू कर दो।
बट ये बहुत डरावना है, मतलब looking at India's volume, the people who are involved, their money,
तभी आप देखो ऐसे ही दिनों में सबसे ज़्यादा रिटेल ट्रेडर्स बोलते हैं अरे यार हमको इतने लाखों का नुकसान हो गया, करोड़ों का नुकसान हो गया, कौन भरपाई करेगा, और कोई भरपाई नहीं कर पाता। अभी जो आपने बात करी कि एक व्यक्ति को रिटर्न हुआ पैसा, वो भी क्यों हुआ? Because that person was smart. Screenshot से लेके लाइव मार्केट में सारा रिकॉर्डिंग, हर चीज़ का कहाँ पर क्या रिप्लाई आया, क्या नहीं हुआ, कितने समय पे मेरा ऑर्डर पंच हुआ, उसने हर चीज़। अब एक नॉर्मल इंसान जो बेचारा ऑफिस में जाते जाते ट्रेड कर रहा है, उसके पास तो टाइम ही नहीं होगा कि वो लाइव मार्केट में ये सारे नहीं हो पाता।
और कितने लोग करेंगे, मतलब इमेजिन।
उसने तो हर चीज़ की थी, उसके बाद उसने Social Media पे इसको एक्सपेडाइट किया था। In fact I had also made a video in support of him in this thing, although he took that कि मैं मजाक बना रहा हूँ, बट
और पैसा इसलिए रिटर्न किया गया बिकॉज जब एक बार मार्केट में आपकी इज्जत की बात आ जाती है तो you, you need to react in that manner.
Absolutely, absolutely. तो ये वाली चीज़ें हैं। तो अब ये ग्लिचेस को रोकने का काम तो I think so SEBI can do it, Do it रियली वेल।
Regulator का ही है। और रेगुलेटर का भी अगर आप देखोगे तो पिछले हम इस करंट रेगुलेटरी बोर्ड के जो चेयरमैन हैं, चेयरपर्सन हैं, उनकी तरफ से आई थिंक सबसे ज़्यादा न्यूज़ आ रही हैं, सबसे ज़्यादा फिक्सेशंस हो रही हैं।
जी जी।
इससे पहले हमने सेबी की तरफ से इतना कुछ आते हुए देखा ही नहीं।
हम्म, करेक्ट,
मतलब ऑल ऑफ अ सडन हम ये कह सकते हैं कि बोर्ड तो बहुत टाइम से है, बट सेबी जागा अभी अभी है, मैडम ने जगा दिया।
करेक्ट।
पहले कभी आपने देखा है?
सबसे ज़्यादा ऑर्डर्स पास हुए हैं, सबसे ज़्यादा orders pass in the least amount of time. बिल्कुल।
अभी जैसे अभी हाल फिलहाल में ये भी हुआ कि आईपीओस, आईपीओ की अगर बात करो तो एसएमई आईपीओ क्या ज़बरदस्त, मतलब तीन सौ, साढ़े तीन सौ, थ्री एट्टी परसेंट की प्रीमियम पे लिस्टिंग हो रही है।
हम्म।
लेकिन अब सेबी ने कह दिया कि भैया एसएमई आईपीओ नाइन्टी परसेंट पे ही होंगे मैक्सिमम।
यार मैं बताऊँ, इसमें, इसमें एक चीज़ है, हम सेबी को ब्लेम नहीं कर सकते, सेबी स्मार्ट भी है।
वाई?
सेबी को वो डेटा है उनके पास जो वो बाहर सबको बोल नहीं सकती, बट वो चीज़ें देख रही हैं।
ऑफ कोर्स,
आप जस्ट इमेजिन करो, आप सिस्टम के पीछे बैठ के अगर देख रहे हो कि मैनिपुलेशन हो रहा है भयंकर वाला, और ऐसे में, में हो रहा है।
और बड़ा जबरदस्त, ऑफ कोर्स हो रहा होगा, तभी होगा।
आप गुजरात साइड जाइए, राजकोट साइड जाइए, राजकोट में जाके आप बात कीजिए,
पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, बहुत
और वहाँ पर, वहाँ पर बंदा खादी में बैठेगा, कुर्ता पजामा बैठ, पहन के बैठेगा और वो एक ही चीज़ बोलेगा, भाई असली पैसा फ्यूचर ऑप्शन में नहीं, असली पैसा एसएमई में है। और उनने छापा है, बहुत छापा है।
हाँ
तो कहीं ना कहीं वो मैनिपुलेशन, ये सारी चीज़ें सेबी देख रही है। Why SEBI so much concern about future and option? Because सही में लोग उधार ले लेके, लोन ले लेके यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं और बर्बाद हो रहे हैं।
कर रहे हैं,
तो कहीं ना कहीं सेबी पूरी तरीके से गलत नहीं है, सेबी काफ़ी चीज़ें देख रही है, बट क्या है कि वो शायद समझ नहीं पा रही है कि अभी प्रायोरिटी बेसिस पे हम क्या करें, क्या फिक्स करें, ये फिक्स करें, वो फिक्स करें।
क्या फिक्स करें, या
ये एक तरीके से हो गया ना, मान लीजिए ये हम जिस स्टूडियो पे बैठे, बहुत भयंकर बाहर बाढ़ वाली बारिश हो रही है, क्रैक्स आ गए और हमको समझ में नहीं आ रहा इसको पहले कवर करें, कांच को रोके, इसको रोके, ये संभाले, वो संभाले, वो चीज़ हो गई है। ये बुल मार्केट के यूफोरिया में there is a lot of things which has happened. क्या क्या हो गया है, रिटेल पार्टिसिपेशन पूरा डेरिवेटिव्स में लगा पड़ा हुआ है, इन्वेस्टर बनना है लेकिन सब डेरिवेटिव्स बन गए, म्यूचुअल फंड में भी अंधा पैसा चले जा रहा है, इलीगल पीएमएस अलग तरीके से चल रहे हैं, एसएमई आईपीओस अलग चल रही है, गोल्ड अलग चल रहा है, अलग भाग रहा है, फिनफ्लुएंसर्स का भी एक अलग चल रहा है, फिनफ्लुएंसर्स के चक्कर में सब जनरलाइज होगा कि सब बुरे हैं, ये एक अलग जनरलाइजेशन चल रहा है क्योंकि अलग एक नैरेटिव चला दिया।
गोल्ड अलग भाग रहा है, चांदी अलग भाग रहा है, पर इनके ऊपर एक अलग, अम, कह सकते हैं कि अलग नज़र रखी जा रही है।
बिल्कुल रखी जा रही है, बिल्कुल रखी जा रही है, बट मेरे हिसाब से इस पे ये मैं, मैं कहना चाहूँगा
बट कुछ लोग पता है सच में इनको फॉलो करके कहीं पे अगर गलत टिप दे दी, लोग बर्बाद हुए भी हैं, हो रहे हैं।
गलत है, गलत है, बिल्कुल है, बिल्कुल हो रहे हैं।
दे गॉट सो डीपर, इतने रिलेट कर बैठे हैं।
आप इंस्टाग्राम खोल लीजिए,
पूरा इंस्टाग्राम एक ही चीज़ है, मतलब आप एक को फॉलो करो, आपके पास सारे सजेशंस आने लगेंगे, ना चाहते हुए you will fall into it.
Absolutely.
बवंडर बन गया है।
और आप ये देखिए ना क्या चल रहा है, इंस्टाग्राम आप खोलो, हर बंदा 20-30 लाख रोज कमा रहा है, हर बंदा ये बता रहा है किस तरह से उसने ऑप्शन बाय किया, हज़ार रुपए का वो हो गया दस हज़ार रुपए का।
हाँ। हम्म।
सो पॉइंट इज कहीं ना कहीं ग्रीड बढ़ रहा है। तो रेगुलेटर एक तरीके से सही भी है, जो ये सारी चीज़ें देख रहे हैं वो सही भी हैं, but at the same time generalise करना। सो फॉर एग्जाम्पल आजकल ब्रोकरेज इनकम पे उनकी काफ़ी नज़र है और उसी के लिए कंसल्टेशन पेपर भी आ रहा है कि brokerage income of the influencers को हम टैप करने की कोशिश करें, क्योंकि नरेशन ये चल रहा है कि ब्रोकरेज इनकम बढ़ रही है इसलिए क्योंकि सारे इन्फ्लुएंसर्स टिप्स दे रहे हैं जिसके चक्कर में बढ़ रहा है।
हम्म।
इट्स नॉट नेसेसरी कि वो सबके सब टिप्स दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ हो रही है कि रेगुलेशंस तो काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं सेबी की तरफ से, Some are good, some are where they themselves are trying to figure out कि एग्जैक्टली हमको क्या करना है, they are taking the sweet spot of time. But मुझे लगता है कि आने वाले एक साल में तो शायद और भी ज़्यादा, हमने तो अभी तक कुछ देखा नहीं है, एग्जीक्यूशंस हमको दिखेंगे in terms of the number of compliances, the number of orders, the number of, और इसका एक, एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको मैं बताता हूँ, ये जितनी सारी चीज़ें आ रही हैं आज से आई थिंक सो तीन चार महीने पहले आप देखते तो ग्यारह सौ रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट थे, अचानक से within three four months it is fifteen hundred या सिक्सटीन हंड्रेड, मतलब हर मंथ हंड्रेड लोगों ने ले लिया है, which is a good staggering number.
हम्म।
इतने सालों से वो नंबर नहीं बढ़ रहा था, वो बढ़ने लग गया है। सो, मुझे जो लगता है सेबी का शायद ये भी प्लान हो सकता है कि जितने स-, जिन चीज़ों को हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे, फॉर एग्जांपल वो जाके गेमिंग ऐप्स को कंट्रोल नहीं कर सकते, वो क्रिप्टो को कंट्रोल नहीं कर सकते, वो जो भी एंटिटी उनके अंदर जुरिस्डिक्शन में आता है वो कंट्रोल नहीं कर सकते। तो what they have found, they have found a smart way कि जितनी चीज़ों हो उनको रेगुलेट कर दो। कैसे? रेगुलेटेड एंटिटीज़ को बोल दो अनरेगुलेटेड के साथ तुम काम नहीं कर सकते हो, तो अनरेगुलेटेड वाला क्या करेगा, उसका अगर इनकम उसी पे है वो कोशिश करेगा कि मैं किसी तरह रेगुलेट हो जाऊँ, मैं कोई लाइसेंस ले लूँ, मैं किसी के अंडर आ जाऊँ, अपने आप फिक्स हो गई।
हम्म। प्रॉब्लम अपने आप फिक्स हो गई। हम्म।
सेम चीज़ देखिए, हमारे देश में दो तरीके होते हैं किसी भी गलत चीज़ को रोकने का। पहला होता है टैक्स बढ़ा दो। गेमिंग इंडस्ट्री में टैक्स बढ़ा दिया, पचास परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट वाइप ऑफ हो चुका है, कंपनीज ऑलरेडी परेशान है, लोग अपने आप एंटर नहीं कर रहे, पहली चीज़ हो गई।
लोग अपने आप एंटर नहीं कर रहे।
क्रिप्टो, क्रिप्टो इंडिया में क्रेज बढ़ रहा है, बढ़ा दो, ये सरचार्ज, ये टैक्स, ये ट्रांजैक्शन कॉस्ट, अपने आप कम हो गया वहाँ पर वॉल्यूम, अपने आप लोग संभलने लग गए।
हम्म।
तो पहला तो हो गया कि भैया एक टैक्सेशन कर दो। दूसरा, कोशिश करो कि जिस चीज़ को रेगुलेट ना कर सको, रेगुलेटेड लोगों को बोल दो कि भाई तुम उस साइड नहीं जा सकते, तुम नदी के इस पार नहीं जा सकते, तो अपने आप जिसको संभलना है वो इस तरफ आ जाएगा। हमारे इसमें भी देखिए, कोई registered AP authorise partner brokers के साथ नहीं हो रहे थे, अब इन्फ्लुएंसर्स हो रहे हैं, देयर इज नो ऑप्शन, वरना आपका ब्रोकरेज इनकम चले जाएगा।
हम्म।
लाइक वाइज बहुत सारे लोग जिनको टिप्स देना है वो रिसर्च एनालिस्ट हो रहे हैं, जिनको एडवाइस देना वो रिसर्च एडवाइजरी में जा रहे हैं, जिनको फंड मैनेज करना वो पीएमएस के लाइसेंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो एक स्मार्ट वे से शायद रेगुलेटर ने सोचा है कि ठीक है, पहले हम देख लेते हैं हमारे साइड में कितने लोग कितने कितने तरीके से आ रहे हैं, फिर बाकियों को हम देखते हैं क्या करना है। तो they are doing some smart moves as well, but let's see कहाँ पर ये जाता है, that is something which we have to see.
तो ये जो ऑप्शन ट्रेडर्स हैं, सेबी ऑफ कोर्स इनके लिए कुछ ना कुछ तो अंदर खाने बड़ा लाइन अप कर रही है, कुछ तो ड्राइंग चल रही है, रूपरेखा बन रही है, जिसके अंदर हम उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले कुछ समय में आएगी रेगुलेशन, आएगी या कंट्रोल करेंगे। ऐसे में बेचारे करें क्या? बिकॉज आदत तो देखो इन्हें पड़ गई है, शेर के मुंह खून लग गया है।
बिल्कुल बिल्कुल यार देखिए, अ, मैं सिंपल सी एक चीज़ कहूँगा कि ऑप्शन ट्रेडिंग जितनी अट्रैक्टिव लगती है उतनी है नहीं। ऑप्शन ट्रेडिंग आई क्यों होती है? हेजिंग नाम के कंसेप्ट के लिए। हेजिंग का अर्थ होता है इंश्योरेंस। तो क्या हुआ था विदेश में जब बहुत बड़े-बड़े लोगों के फंड्स मैनेज होते थे, तो एक बार किसी ने देखा कि जिस दिन मार्केट क्रैश होता है इनका तो पूरा पोर्टफोलियो तीस परसेंट चालीस परसेंट नीचे आ जा रहा है, तो इसको बचाया कैसे जाए। इसलिए ऑप्शंस को इंट्रोड्यूस किया गया था कि किसी तरह से हेज किया जाए कि जब मार्केट पूरा गिर रहा है तो ये ऑप्शंस के जो हैं, पुट्स के जो वैल्यू है वो इतने बढ़ जाए तो वो पैसा कमा ले।
लेकिन दुर्भाग्यवश क्या होगा कि आज के समय पे इसको केवल जुए के हिसाब से, सट्टे के हिसाब से लिया जा रहा है। तो जो चीज़ें सेबी सोच रही है कहीं ना कहीं सही भी है, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन अब सवाल जो आपने पूछा कि ऑप्शन ट्रेडर्स करें तो करें क्या, तो पहली चीज़ है कि आप तैयारी कर लीजिए, क्योंकि एक और चीज़ हो सकता है सेबी ले आए। सेबी कह रही है कि भाई अब हम नेटवर्थ और क्वालिफिकेशन के बेसिस पे हो सकता है हम मार्जिन्स परमिट करेंगे ऑप्शंस की, ये बात भी चल रही है। और ऐसा हो ऐसा हुआ तो हो सकता है कि वो सीधे बोलते कि भाई आपको अगर ऑप्शन ट्रेडिंग करनी है तो एटलीस्ट दस लाख की नेटवर्थ होनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स जो लोग घुसे हैं वो तो स्ट्रेट अवे कटा हो गए, मास निकल गए वहाँ पे।
हम्म मासी निकल जाएँगे, क्लासी रह जाएँगे। हम्म।
बट क्या इसका पूरा फ़ायदा है? नहीं, नुकसान भी है, क्योंकि ऑप्शन में लिक्विडिटी नहीं रहेगी तो कोई भी बड़ी पार्टी आके ऊपर नीचे कर लेगा, दस रुपये का ऑप्शन सौ रुपये एक बार में हो जाएगा,
वो वन परसेंट वाले जो हैं वही कर खेल पाएँगे।
बिल्कुल कर देंगे। तो पहली चीज़ जो मैं ये सजेस्ट करूँगा सबको वो ये रहेगा कि ये रोज़ रोज़ की जो वीकली एक्सपायरी ऑप्शंस होती है वो रोज़ रोज़ करना बंद करो। फिर आप रोओगे कि यार सेंसेक्स का एक ऑप्शन लिया था दस रुपये का, वो दो सौ चले गया अचानक से, मैंने बेचा था दस पे वो दो सौ चले गया, या मैंने दो सौ पे ख़रीदा वो एक मिनट में आ गया दस रुपये पे। तो पहली चीज़ है ये रोज़ रोज़ वीकली एक्सपायरी को आपको कंट्रोल करना शुरू करना पड़ेगा। दूसरी चीज़ है ऑप्शन ट्रेडर को ये समझना है कि ऑप्शंस में जब आप बाय करते हैं ऑप्शन तो odds are stacked against you, probability आपके अगेंस्ट है। क्यों? पहला एक बड़ी पार्टी आपके अगेंस्ट बेट कर रहा है, दूसरा एक इनसाइडर जिसको आपसे ज़्यादा पता है कंपनी के सब पता है, आप उसके अगेंस्ट कर रहे हो।
सब पता है।
तीसरा उस एल्गो सिस्टम, उस मशीन के साथ आप लड़ रहे हो जो माइक्रो सेकेंड्स में ट्रेड डाल देगा और आपके पास उतने पोटेंशियल भी नहीं है। चौथा, आप ऐसे व्यक्ति ऐसे मशीन से लड़ रहे हो कि जब आप ऑर्डर प्लेस करने वाले हो, कर दिया है, उसके माइक्रो सेकेंड में आपके सामने आ जाएगा। कमेंट्स में देखिए बताएँगे कितने सारे लोग वो दस रुपए में डालने की कोशिश करते हैं, बाय करने का ऑप्शन अचानक से टेन पॉइंट जीरो फाइव अचानक से आ जाता है ऊपर।
हम्म।
तो पहली बात है odds are stacked against you when you are doing option buying, और ऑप्शन सेलिंग के लिए कैपिटल ज़्यादा चाहिए। तो मैं तो पहली चीज़ तो यही कहूँगा कि नॉर्मल जो आम निवेशक है, ये ऑप्शन ट्रेडिंग ना आपके लिए वो जुए जैसा लत लग जाता है, कसीनो जैसा लग जाता है। तो पहले आप जाके खुद देख लो लास्ट तीन साल में क्या हुआ है सब कुछ सीखने के बाद। अगर नुकसान हुआ है ना तो धीरे धीरे कम कर दो और इक्विटीज़ के तरफ आ जाओ। कुछ नहीं तो पैसा बनेगा तो सही। सिंपल सा साल का अगर पंद्रह परसेंट भी बनाओगे बनाओगे तो सही, सत्तर परसेंट डुबाने से बेटर है पंद्रह परसेंट बना लो हर साल। जो सत्तर परसेंट डूबा है वो भी चार साल में रिकवर हो जाएगा।
हम्म।
तो पहली चीज़ है उनको तो पहले इन्वेस्टिंग में आना चाहिए। इन्वेस्टिंग में भी अगर आना चाहिए, वैल्यूएशन अब ज़्यादा है, जैसे हमने बात करी तो हमने बात करी है जो लार्ज कैप है, ब्लू चिप्स है, that's are a decent option. अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो इंडेक्स आपके लिए ऑप्शन है। तीसरा अगर ऑप्शन ट्रेडर है तो देखिए ऑप्शन ट्रेडर ना घूम फिर के जिस तरह से रेगुलेशन आ रहा है, अगर ये जितने रूल्स बता रहे हैं जो वो लाने की कोशिश कर रहे हैं कि नेटवर्थ देखा जाएगा ये जाएगा, तो ये वैसे भी ये गेम फिर रह जाएगा उन्हीं लोगों के लिए कि भैया जिनके पास एटलीस्ट औकात है बीस तीस लाख रुपए की, उन्हीं के लिए ये पूरा गेम रह जाएगा। हाँ, I know volume hit होगा, I know transaction charges hit होंगे, I know ये सारी चीज़ें होंगी, बट अगर सेबी ने डिसाइड किया तो वो करेगा। आपको एक सिंपल सा उदाहरण देता हूँ, आज से जस्ट कुछ साल पहले काफ़ी सारे लोग कह रहे थे, जब सेबी ने कहा हम इंट्राडे मार्जिन हटा देंगे, कम कर देंगे, सबने कहा अरे कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, बीस गुना है, तीस गुना है, इतना ही रहेगा, इतना ही रहेगा। मुझे भी लगा था कुछ नहीं करेंगे, रातों रात चार गुना हो गया, पाँच गुना हो गया, करा ना उन्होंने।
<laughs> हाँ।
मैं, मतलब मैंने तो सटल प्रोटेस्ट जैसा भी किया था, मतलब सबने कहा करेंगे हम, तो ऑनलाइन बैठ के हमने बोला था आज के दिन ट्रेड नहीं करेंगे, यही सोचा था एक दिन तो नुकसान नहीं होगा। <laughs> तो बट, बट सेबी वो लेके आई।
हम्म।
तो ये कहना कि सेबी ऐसा कुछ नहीं करी गलत है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी है, ऑप्शन ट्रेडर्स, पहली बात अगर आप तीन साल का अपना खुद का देखिए, दुनिया को जाए भाड़ में, अगर आपको लग रहा है नुकसान हो रहा है आप इन्वेस्टिंग पे आ जाइए। दूसरा, आपके पास कैपिटल है, स्ट्रैटेजी एट प्लेस है, तो ये आप ऑप्शन ट्रेडिंग पे आइए। तीसरा, इसमें आपको ध्यान रखना, सारे इंडेक्स में आप मत घुसो, पुराने जो स्टैंडर्ड है Nifty, bank Nifty, mid cap, वो सही है, बीएसई के भी आ गए हैं, बट देखिए आए दिन और भी इंट्रोड्यूस होते रहेंगे इंडेक्स, लेकिन उसमें लिक्विडिटी का इशू होगा, एक दिन काफ़ी है आपका पूरा ये करने के लिए। चौथा जो सबसे इंपॉर्टेंट है किसी भी ऑप्शन ट्रेडर के लिए, ये एक गुरु मंत्र है जो मैंने अपनी गलती से सीखा है। अगर आप पचास हज़ार रुपये कमा चुके हैं ना ऑप्शन ट्रेडिंग से, तीस हज़ार रुपये निकाल लो। क्यों? क्योंकि वो पचास हज़ार, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अपनी गलती से नुकसान करोगे, ग्लिचेस के कारण भी तो नुकसान कर सकते हो।
एआई लगा हुआ है।
कुछ भी आप देखो, आपने चार तारीख की बात करी, उस दिन किसी ने पच, उस पचास हज़ार रुपये तक के प्रॉफिट में होगा, लेकिन वो अगर ऑप्शन एग्जिट ही नहीं कर पाया होगा एंड ऑफ द डे तक, खत्म उसका, उसकी गलती नहीं थी, वो रोके भी क्या करेगा। तो इसलिए सबसे बढ़िया गुरु मंत्र है ऑप्शन ट्रेडिंग में, अगर आपने पचास हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये कमा लिए, सेवेंटी एट्टी परसेंट निकाल लो, फिर उस बेस कैपिटल से वापस बनाओ, फिर पचास हज़ार बना लिए, अब दस हज़ार के जगह आप बीस हज़ार रुपये निकाल लो, धीरे धीरे करके उस कैपिटल को बढ़ाओ, लेकिन विड्रॉ करते जाओ, क्योंकि वो प्रॉफिट आज आपको दिख रहा है, उसको सिर्फ दो दिन लगने हैं, वो पूरी तरीके से गायब हो जाएगा, लॉस पे आ जाओगे। तो सिंपल सा है। एंड अगेन सेइंग, बुरा मत मानिए, बट ऑप्शन ट्रेडिंग बड़े लोगों के लिए ही बना है, it is not meant for normal people. कुछ लोग हो सकता है हेट करे कि अरे भाई अगर नॉर्मल लोग नुकसान करें, तुम लोग नुकसान करो, इसका मतलब ये बेकार है, बट दिस इज, मैं नहीं कह रहा हूँ, सेबी की रिपोर्ट कह रही है भाई, दस में से नौ ट्रेडर नुकसान कर रहे हैं नेट नेट। अगर आपको लग रहा है यूट्यूब और इंस्टाग्राम वाले सच और सेबी गलत है, तो फिर तो प्रभु ही आपकी रक्षा करे।
<laughs> और ज़रूरी नहीं है पैसा ट्रेडिंग करके बनता है, इन्वेस्टिंग से भी बनता है। इन्वेस्टर्स खुश हैं, बहुत खुश हैं।
मैं आपको एक सिंपल सा एक कहानी के साथ इस चीज़ को एंड करना चाहूँगा। 1994 में एक बंदा आया है, ये लोग अब गेस करेंगे नाम, बहुत डिफिकल्ट है, ठीक है। 1994 में एक बंदा आया इस मार्केट में, वो नौकरी करते थे, जॉब करते करते उन्होंने अगले चार से पाँच साल में उन्होंने ना ज़्यादा खर्चे पानी किए ही नहीं, उन्होंने दो लाख रुपए की सेविंग कर ली।
उस दो लाख रुपए से उन्होंने इन्वेस्टिंग शुरू करा। उस समय ना आईपीओस का बड़ा क्रेज चलता था और आईपीओस तब लिस्टिंग लिस्टिंग पे ही हंड्रेड परसेंट हो जाता था, हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट। उनने पहले आईपीओस किए, उसके बाद सही टाइम पर उन्होंने स्टैंडर्ड उस समय के ब्लू चिप्स पे इन्वेस्ट करना शुरू किया, पोटेंशियल ब्लू चिप्स, कोलगेट हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई हैं, ठीक है। अब आप समझो उन्होंने अगर होल्ड करके रखा है अभी तक तो विद डिविडेंड्स एंड ये सारी चीज़ें करके कितना कमाया होगा, मल्टीपल एक्स।
मल्टीपल एक्स।
इसी बीच पे जब तक ये आए अराउंड टू थाउजेंड्स, इनको माइक्रो कैप इन्वेस्टिंग के बारे में नॉलेज हो गई, फंडामेंटल एनालिसिस इतनी पढ़ ली किताबें, इतना नॉलेज हो गया, इतना नॉलेज हो गया कि बबल फटने के बाद उन्होंने काफ़ी माइक्रो कैप्स में इन्वेस्ट किया। इन्होंने मतलब वो जो कहानी हम सुनते हैं ना, बजाज फाइनेंस में पंद्रह साल पहले अगर इन्वेस्ट किया तो उन्होंने ऐसा इन्वेस्ट किया।
हम्म हम्म
वो बंदा जो दो लाख चार लाख की बात करते थे, आज उन्होंने तीन सौ करोड़ रुपए शेयर बाजार से कमा के बैठे। मैं एक और हिंट दे देता हूँ, वो व्यक्ति एक Social Media प्लेटफॉर्म पे भी काफ़ी एक्टिव है।
हम्म।
इन्वेस्टिंग से चार लाख से तीन सौ करोड़ रुपए अगर एक व्यक्ति बना सकता है,
तो आप भी बना सकते हैं।
तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ ऑप्शन ट्रेडिंग ही तैयार है, आप इन्वेस्टिंग से भी बना सकते हैं।
एक बहुत छोटा सा लास्ट सवाल, आपने किताबों की बात करी, ठीक है, ये सवाल हमारे यंग ऑडियंस के लिए, यूथ के लिए, बिकॉज वो बेचारे बहुत मिसलीड हो रहे हैं just because of Social Media.
बिल्कुल जी, ठीक है,
Would you recommend good books, some books to them, जिससे कि वो सही डायरेक्शन में जाएं and you can actually save them, since they follow you, you can save them.
बिल्कुल। तो मैं तीन किताबें रेकमेंड कर देता हूं उन लोगों को जो इन्वेस्टिंग की जर्नी शुरू कर चुके हैं लेकिन सक्सेस नहीं पा रहे, या जिनको वेल्थ बनाना है। हम रिच की बात ही नहीं कर रहे, वेल्थ।
Exactly.
तो पहली किताब जो है उसका नाम है coffee can investing, Saurabh Mukherjea ji ने लिखा है। अब इस पे वो विवाद मत शुरू करना कि उनका पीएमएस तो ऐसा परफॉर्म कर रहा है। यार सिंपल सी बात है, सबसे छोटे टाइम पे दस हज़ार करोड़ का पीएमएस बना देना भी बड़ी बात होती है, मतलब लोगों को ट्रस्ट कितना है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कॉफ़ी कैन इन्वेस्टिंग जैसी ही इन्वेस्टिंग करो, लेकिन उससे आपको बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी कि सिंपल तरीके से कैसे निवेश किया जा सकता है। फिक्स्ड रूल्स आपको मिल जाएंगे जिसको आप फॉलो कर सकते हो। तो पहला होगा कॉफ़ी कैन इन्वेस्टिंग, दूसरा है common stocks uncommon profits. I think Phil Fisher ji ने लिखा हुआ है, वॉरेन बफेट सर ने भी ये किताब रेकमेंड करी है, तो कुछ ना कुछ तो इस चीज़ में है। और इजी तरीके से आप समझोगे उसमें क्या होता है। उसको पढ़ने के बाद एक चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी क्यों हर वो शेयर जो एक समय पे पाँच सौ का था आज पाँच रुपये का, उस पर इन्वेस्ट क्यों नहीं करना चाहिए सोच के कि ये पाँच सौ हो जाएगा। वो किताब पढ़ोगे ईजी तरीके से आप समझ जाओगे। टर्न अराउंड स्टोरी कहते हैं उसको। तो ये हो गया दूसरी चीज़। और तीसरी किताब जो मैं सबको कहूँगा वो है reminiscence of a stock operator. ये वो समझने के लिए कि बड़े लोग किस तरह से सोच के करते। बहुत पुरानी किताब है, जेसी लिवरमोर की कहानी पे आधारित है। एक वो व्यक्ति थे जेसी लिवरमोर, एक ऐसे ट्रेडर थे जिन्होंने अगर इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर लो तो अपने पीक में 1.5 बिलियन डॉलर कमाए हुए, इन्फ्लेशन को एडजस्ट करने के बाद बता रहा हूँ। और उसके बाद बैंकरप्ट भी हो गए, एक होटल में बैठ के अपने आप को गोली मार दी थी।
तीन बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो, फिर गोली मार दी। तो ये साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लस ऑपरेटर का माइंडसेट समझने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन किताब है। तो ये तीन किताबें हैं, अगर कोई भी इन्वेस्टर इनसे शुरुआत भी करता, मैंने डिफिकल्ट नहीं बोला, मैंने ना इंटेलिजेंट इन्वेस्टर बोला, ना मैंने कहा इंट्रिंसिक इन्वेस्टिंग का आप देखो, ना सिक्योरिटी एनालिसिस बोला, ये सब आगे के लेवल पे आएगा। ये तीन किताबों को भी अगर अच्छे से देखा गया ना तो एक बिगिनर बंदा बहुत है। और ये तीनों पढ़ ली, उसके बाद सिंपल से जाओ one up on the Wall Street पढ़ लो, that's it,
And you done,
your done. इतना भी अगर पढ़ लिया, don't read for the sake of reading, read for the sake of understanding and learning, सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं।
तो भी काम हो जाएगा।
ये अगर कर लिया तो आप सेट हो।
काफ़ी इन्फॉर्मेटिव सेशन था, काफ़ी बातें की। Thank you so much Abhishek for coming in again, and we hope कि हम इसका 3.0 भी करें, जैसे हमारी सरकार ने करा, हम भी कर सकते हैं। Why not?
बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, लाइक्स बिल्कुल करिएगा तो बिल्कुल जल्द से जल्द करेंगे।
<laughs>
Thank you so much, thank you.
Thank you, thank you for being here.